चलिए फ्रेंड्स, अब करते हैं चैप्टर नंबर तीन, और चैप्टर नंबर तीन का नाम है employ cost and direct expenses. ये चैप्टर एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इसे खास बनाती है कुछ दो बातें। पहली बात तो ये, ये जो वर्ड है डायरेक्ट एक्सपेंस, ये जो वर्ड है डायरेक्ट एक्सपेंस, इसके ऊपर दो क्वेश्चन ICAI मैट में न्यू सिलेबस के वक्त स्पेसिफिकली ICAI ने ऐड किए थे, तो वो दो question are very very important. और इस चैप्टर में एक क्वेश्चन है जहां पर हमें निकालनी है वेज रेट, वो क्वेश्चन भी हमारे नोट्स में है जहां पे हमें निकालनी है वेज रेट, और उस क्वेश्चन के अंदर एक कंडीशन है, आ, कंडीशन है 48 आवर्स की, उस कंडीशन को ICAI ने रिमूव कर दिया है। तो मजे की बात यह है कि उस क्वेश्चन में अमेंडमेंट आ गया है, बट अमेंडमेंट आने के बाद भी आंसर में कोई चेंज नहीं आया है, तो इसीलिए वो वाला क्वेश्चन और प्लस ये दो क्वेश्चन कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आपका मन कर रहा होगा सर पहले बता दो कौन से ये तीन क्वेश्चन है, तो पहले बताऊं क्या आपको? देखो, एक तो इस चैप्टर का क्वेश्चन नंबर थर्टीन एंड फोर्टीन, यानी कि जो आपको ये Revision बुक दी है मैंने, इसमें क्वेश्चन नंबर तेरह और क्वेश्चन नंबर चौदह, वो दो क्वेश्चन है जो ICAI ने स्पेसिफिकली ऐड किए हैं डायरेक्ट एक्सपेंस के ऊपर। और जहां पर ICAI ने अमेंड किया है वो है क्वेश्चन नंबर चार, ये है क्वेश्चन नंबर चार, जहां पर ICAI ने एक कंडीशन को रिमूव कर दिया है क्वेश्चन में से, मगर उसके बावजूद भी आंसर सेम है, मतलब जो आंसर पहले हुआ करता था वही आंसर अभी है। तो इसीलिए ये तीन क्वेश्चन या कह लीजिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस कमिंग अटेम्प्ट के लिए। चलिए शुरू करते हैं चैप्टर। चैप्टर का नाम है employee cost and direct expenses. आइए चैप्टर शुरू करने से पहले कुछ बात कर लेता हूं। देखो इस चैप्टर के अंदर दो टॉपिक हैं, एक क्या है मेरा एम्प्लॉय कॉस्ट और एक है मेरा डायरेक्ट एक्सपेंसेस, है ना। एक है मेरा एम्प्लॉय कॉस्ट और एक है मेरा डायरेक्ट एक्सपेंसेस। एम्प्लॉय कॉस्ट से यहां पर क्या मतलब है, यहां पर मतलब है डायरेक्ट लेबर कॉस्ट से, और यह है मेरा डायरेक्ट एक्सपेंस। और हमने इसके पहले किया है चैप्टर मटेरियल कॉस्ट, वो था मेरा डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट। तो कुल मिलाकर डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट पढ़ चुके हैं हम। अब हम पढ़ेंगे direct labour cost and direct expense. तो कहने का मतलब है इसके बाद जो डायरेक्ट कॉस्ट वाला पार्ट है वो अपना पूरा हो गया। डायरेक्ट कॉस्ट मतलब क्या होता है? डायरेक्ट कॉस्ट मतलब होता है direct material cost plus direct labour cost and plus direct expense. तो ये तो हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, और इस चैप्टर के अंदर ये दोनों हम पढ़ने जा रहे हैं। तो उसके बाद आपका ये तो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद बचता है इनडायरेक्ट कॉस्ट। इनडायरेक्ट कॉस्ट मतलब होता है indirect material cost plus indirect labour cost and indirect expense. इसको टेक्निकली बोलते हैं तीनों को जोड़कर ओवरहेड्स। क्या बोलते हैं? ओवरहेड्स। तो ये होगा हमारा आगे का चैप्टर। तो आ रही है बात समझ में? ये होगा हमारा आगे का चैप्टर। इस चैप्टर में पढ़ने का पर्पस क्या है हमारा? देखो पर्पस हमारा हमेशा सेम रहा है, कॉस्ट को कम करो, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करो। अच्छा, लेबर कॉस्ट को अगर हम कम करें तो हमारा कॉस्ट कम हो गया, और जब हमारा कॉस्ट कम हो गया तो हमारा प्रॉफिट बढ़ जाएगा ऑटोमेटिकली। अच्छा, एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको।
एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको, उस एग्जांपल की मदद से आप इस चैप्टर की इंपॉर्टेंस समझेंगे, उस इस चैप्टर की इंपॉर्टेंस समझेंगे। मान लो एक एम्प्लॉय है, वो सौ रुपए लेकर, मतलब एक दिन में सौ रुपए ले रहा है, आठ घंटे काम कर रहा है, सौ रुपए लेकर शाम के आखिरी तक बना देता है दस यूनिट्स, यानी काम कर रहा है पूरे दिन, सौ रुपए पर डे है ये, तो सौ रुपए लेकर दस यूनिट शाम तक बनाता है, तो कंपनी को कितना खर्चा आता है? कंपनी को direct labour cost per unit कितनी पड़ती है? तो सौ बटा दस, यानी कि दस रुपए पर यूनिट, दस रुपए पर यूनिट। अच्छा, अब कंपनी क्या चाहती है? कंपनी चाहती है इसकी कॉस्ट कम हो, यानी कि ये कम हो। कंपनी चाहती है इसकी ये कॉस्ट कम हो, क्योंकि ध्यान देना, अगर देखो सिंपल सी बात यह है मेरा कॉस्ट पर यूनिट, मेरा कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकलता है, मेरा कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकलता है, तो ये निकलता है direct cost per unit plus indirect cost per unit. और इस डायरेक्ट कॉस्ट में क्या होता है, इसमें डीएमसी, इसमें डीएलसी, इसमें डीई सब होते हैं, प्लस होता है ओवरहेड, ये मेरा इनडायरेक्ट कॉस्ट। तो यहां पर बात कर रहा हूं मैं इसकी, अगर मैंने डीएलसी को कम कर दिया तो जाहिर सी बात है मेरी कॉस्ट भी कम हो गई, है ना। अगर मेरी कॉस्ट कम होगी तो मेरा प्रॉफिट बढ़ जाएगा। कैसे? क्योंकि मेरा प्रॉफिट बराबर क्या होता है, मेरा प्रॉफिट बराबर क्या होता है, प्रॉफिट बराबर होता है selling price per unit minus cost per unit. तो अगर मैंने अपनी कॉस्ट कम कर ली तो डेफिनेटली मेरा प्रॉफिट क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो यही पर्पज है इस चैप्टर का। इस चैप्टर का मेन पर्पज क्या है, direct labour cost per unit को, पर यूनिट को कम करना। अच्छा, कम कैसे होगा? ये सौ रुपए ले रहा था आठ घंटे के और दस बना रहा था। इंप्लॉय ने इसे एक ऑफर दिया, इंप्लॉय ने बोला आप सौ रुपए ले रहे हो, लेकिन अगर आप शाम तक दस की जगह बीस बना दो, कंपनी ने क्या ऑफर किया कि अगर आप आठ घंटे में दस की जगह बीस बना दो तो मैं आपको डेढ़ सौ रुपए दूंगी। बताओ क्या ये ऑफर इंप्लॉइज को अट्रैक्टिव लगेगा? सोच के बताना, डेफिनेटली उसको अट्रैक्टिव लगेगा। अभी कमा रहा है वो सौ रुपए एक दिन के, फिर वो कितने कमाएगा? डेढ़ सौ रुपए एक दिन के, मतलब पचास रुपए उसे एक्स्ट्रा मिल गए। अगर पचास रुपए एक्स्ट्रा मिल गए तो भाई पचास रुपए का एक्स्ट्रा एंजॉय करेगा वो। अच्छा, कंपनी ने ऑफर दिया, इंप्लॉय ने ऑफर एक्सेप्ट किया और शाम तक जान लगा दी और दस की जगह कितने बना दी, बीस। अब देखो किसको फायदा हुआ, इंप्लॉय को तो फायदा हुआ। पहले कितने मिलते थे, सौ मिलते थे, अभी कितने मिल रहे हैं, डेढ़ सौ। अच्छा, कंपनी को क्या फायदा हुआ इससे, तो निकालो जरा direct labour cost per unit, तो डेढ़ सौ बटा बीस, डेढ़ सौ बटा बीस, तो कंपनी की कॉस्ट पड़ गई साढ़े सात रुपए पर यूनिट। लो जी, अब हुआ क्या, ये है मेरी विन विन सिचुएशन।
यानी इंप्लॉय को भी फायदा कि अर्निंग बढ़ गई और कंपनी को भी फायदा कि लेबर कॉस्ट कम हो गई, दोनों खुश हैं। तो इस चैप्टर के अंदर हमने सीखनी इंसेंटिव स्कीम्स जिसकी मदद से हम अपने एम्प्लॉय को मोटिवेट करें ताकि उसको ज्यादा पेमेंट मिले और हमें लेबर कॉस्ट पर यूनिट कम मिले। हमारा पर्पज है लेबर कॉस्ट पर यूनिट कम करना, उससे कम होगी हमारी कॉस्ट पर यूनिट और उससे बढ़ेगा हमारा प्रॉफिट पर यूनिट। और अगर हमारा प्रॉफिट पर यूनिट बढ़ गया तो डेफिनेटली हमारी मजे आ गए, फिर हमें हमारा ग्रॉस प्रॉफिट बढ़ जाएगा। तो ये हमारे चैप्टर का मकसद है। अच्छा, इसमें एक रहेगा डायरेक्ट एक्सपेंस, हाँ ये रहेगा डायरेक्ट एक्सपेंस। इसमें क्या पढ़ना है हमारे को? बेसिकली इसमें हमें पढ़ना है आइडेंटिफिकेशन, भाई कौन सा खर्चा डीई है उसको आइडेंटिफाई करने के बारे में पढ़ेंगे हम क्वेश्चन नंबर तेरह और क्वेश्चन नंबर चौदह के अंदर। तो ये जब आएगा तब इसको बताता हूं मैं। चलो बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। कॉन्सेप्ट है effective hourly cost of employee. तो आपको याद हो जब हमने किया था डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट वाला चैप्टर, तो हमने वहां पे निकाला था कॉस्ट पर यूनिट। कैसे निकाला था? Total material cost divide by total units minus normal loss units, याद है? उसी सेम बेसिस पर यहां पर है एम्प्लॉय की कॉस्ट, एग्जैक्टली सिमिलर। यहां पे क्या निकाल रहे हैं हम? यहां पे हम निकाल रहे हैं एम्प्लॉय कॉस्ट, मैंने शॉर्ट में ई ई लिख दिया, एम्प्लॉय कॉस्ट पर आवर, यानी एक घंटे अगर एम्प्लॉय से काम करवाएं तो हमें कितना खर्चा आता है। तो सिंपल क्या है, total employee cost, total employee cost divide by total actual working hours minus normal loss. अब यहां पे नॉर्मल लॉस को हम बोलते हैं normal idle time, normal idle time. तो एग्जैक्टली सिमिलर। आइडल टाइम क्या होता है? आइडल टाइम का मतलब होता है वो टाइम जब वर्कर ने प्रोडक्शन नहीं किया, जब वर्कर ने प्रोडक्शन नहीं किया। अब भाई कोई भी कंपनी जब किसी इंप्लॉय को हायर करती है उसका मकसद क्या होता है? उससे काम करवाना। अब इंप्लॉय कंपनी के अंदर है, कंपनी उसे पैसे भी दे रही है और फिर भी वो काम नहीं कर रहा, तो इसे क्या बोलते हैं हम? Idle time. शुद्ध हिंदी में बोलूं, वो टाइम जब इंप्लॉय निकम्मों की तरह बैठा हुआ है बट पैसे ले रहा है। अब सवाल यह है कि आइडल टाइम दो कैटेगरी में तोड़ते हैं इसको हम, एक होता है नॉर्मल आइडल टाइम और एक होता है एबनॉर्मल आइडल टाइम। जैसे होता था नॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल लॉस। तो नॉर्मल आइडल टाइम क्या होता है? वो आइडल टाइम जो हम चाहकर भी अवॉइड नहीं कर सकते। एग्जाम्पल के लिए, क्या हम अपने एम्प्लॉय को खाना खाने से रोक सकते हैं कि भाई तुम्हें आठ घंटे की पेमेंट कर रहा हूं, आठ घंटे पूरा काम करना पड़ेगा, खाना वाना नहीं चलेगा यहां पर? नहीं रोक सकता। क्या मैं बीच में चाय पीने से रोक सकता हूं? Answer is no. क्या बीच में सुसु जाने से रोक सकता हूं? Answer is no. बीच में घरवाली का फोन आए या गर्लफ्रेंड का फोन आए तो पांच दस मिनट बात करने से रोक सकता हूं? Answer is no. तो ये मुझे पता है, एज एन एम्प्लॉयर मुझे पता है इतना टाइम तो मेरा खराब होगा ही, मैं चाहकर भी इसको अवॉइड नहीं कर सकता। इसे कहते हैं नॉर्मल आइडल टाइम। और नॉर्मल आइडल टाइम मतलब काइंड ऑफ नॉर्मल लॉस। तो जिस तरीके से हम नॉर्मल लॉस की कॉस्ट को, जिस तरीके से हम नॉर्मल लॉस की कॉस्ट को मटेरियल कॉस्ट में ऐड कर देते थे, उसी तरीके से हम नॉर्मल आइडल टाइम के लॉस को भी लेबर कॉस्ट में कंसीडर करेंगे। और कंसीडर कैसे करेंगे? कंसीडर ऐसे करेंगे, ये लिखा ना मैंने formula, ये वाला, यानी कि जब हम निकालेंगे टोटल इफेक्टिव आवर्स तो क्या होगा, total time, total actual hours worked minus normal idle time. तो यह है मेरा नॉर्मल आइडल टाइम। अगला होता है एबनॉर्मल आइडल टाइम। एबनॉर्मल मतलब एबनॉर्मल लॉस। एम्प्लॉय सुबह सुबह फैक्ट्री में आया और फैक्ट्री में आकर उसने जैसे मशीन पे हाथ लगाया, मशीन में फटाका फूटा, फट, मशीन खराब हो गई। मशीन ठीक होने में लगे चार घंटे। एम्प्लॉय बस देख रहा था कि हाँ ठीक हो रही है, ठीक हो रही है। उस चार घंटे की पेमेंट कंपनी को तो एम्प्लॉय को करनी पड़ेगी, बट वो जो खर्चा कंपनी का हुआ है, जो चार घंटे की पेमेंट हमने एम्प्लॉय को की है उस टाइम की, जो कि एबनॉर्मल लॉस था, उसे हम कॉस्ट नहीं मानते, उसे हम लॉस मानते हैं, लॉस। तो ये कहां पर दिखाया जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में लॉस के रूप में दिखाया जाएगा। जैसे हमने मटेरियल कॉस्टिंग वाले चैप्टर में इस बात को जाना था कि एबनॉर्मल लॉस को हमेशा लॉस मानते हैं, कॉस्ट नहीं मानते, वैसे ही सेम तरीके से एम्प्लॉइज वाले केस में एबनॉर्मल आइडल टाइम में दी जाने वाली पेमेंट को एबनॉर्मल लॉस मानते हैं, कॉस्ट नहीं मानते। तो यानी कि ये concept is exactly similar to calculation of cost per unit. Chapter का नाम है मटेरियल कॉस्टिंग, उसमें क्या था, वैल्यूएशन ऑफ रॉ मटेरियल, और यहां पर क्या है, effective hourly cost of employee. तो सिंपल सी बात है, अगर मुझे निकालना है कि एक एम्प्लॉय, एक, एक एम्प्लॉय अगर एक घंटे काम करे तो मुझे कितना खर्चा पड़ता है, तो उसका फॉर्मूला है total employee cost divide by total actual hours worked minus normal idle time. Abnormal को माइनस नहीं करूंगा because it is not cost, it is loss. वो स्ट्रेट अवे लॉस में चली जाएगी कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। अच्छा जी, देखो बड़े प्यार से आराम आराम से करना है, भागम भाग नहीं करनी है, चीजों को समझते हुए चलना है। क्वेश्चन नंबर वन की रिक्वायरमेंट क्या है, you are required to calculate effective hourly cost of employee. Exam में इसको बोलते हैं रिवर्स रीडिंग टेक्निक। सबसे पहले पढ़ो क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट, रिक्वायरमेंट पढ़ते ही आपको चैप्टर का नाम और कौन सा कॉन्सेप्ट लगेगा ये समझ में आ जाएगा, और इसके आ जाने के बाद उस क्वेश्चन को सॉल्व करना या उस क्वेश्चन को किस सीक्वेंस में सॉल्व करना है आप आसानी से तय कर लोगे, और तीन घंटे के अंदर प्रॉपर तरीके से क्वेश्चन को अटेम्प्ट करोगे, टाइम को प्रॉपरली मैनेज कर पाओगे। अच्छा, तो मुझे क्या निकालनी है, मुझे निकालनी है इफेक्टिव आवरली कॉस्ट। इसको निकालने का फॉर्मूला क्या है, इसको निकालने का फॉर्मूला है total employee cost divide by total actual hours worked minus normal idle time. आइए, X an employee of ABC company get the following emoluments and benefits. उसे क्या मिलता है, बेसिक पे मिलती है दस हजार पर मंथ। अगर बारह से गुना कर दूं कितना आ जाएगा, एक लाख बीस हजार पूरे साल की, राइट और रॉन्ग, एक साल में बारह महीने होते हैं। डियरनेस अलाउंस मतलब महंगाई भत्ता दो हजार पर मंथ, बारह से गुना कर दो कितना आ गया, चौबीस हजार रुपए साल का। फिर बोलता है bonus twenty percent of salary and DA, तो यह है मेरा सैलरी और यह है मेरा डीए, इन दोनों को ऐड करके उसका ट्वेंटी परसेंट, यानी कि ट्वेंटी परसेंट ऑफ एक बीस प्लस चौबीस कितना आ गया ये, एक चवालीस का ट्वेंटी परसेंट अट्ठाईस आठ सौ, This is my bonus. फिर इसके बाद गिवन है अदर अलाउंस ढाई सौ, ढाई हजार पर मंथ, तो गुना कर दो बारह से, तो भाई ढाई हजार गुना बारह, ये आ गया तीस हजार साल के। फिर क्वेश्चन है बोला एम्प्लॉयर्स, ध्यान देना employers contribution to PF ten percent of salary and DA. ध्यान देना ये होता क्या है कंट्रीब्यूशन टू पीएफ, आइए इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। ये समझेंगे हम इतने हिस्से के अंदर। देखो एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन टू किसमें, पीएफ, प्रोविडेंट फंड। बेसिकली क्या होता है ये, शॉर्ट में बोलता हूं इसे रिटायरमेंट फंड। क्या बोल रहा हूं मैं शॉर्ट में, रिटायरमेंट फंड। होता क्या है कि एक एम्प्लॉय पूरे जीवन काल साठ साल की उम्र तक एक कंपनी में नौकरी करता है, पैसे कमाता है, घर चलाता है। लेकिन साठ साल के बाद जब हाथ पैरों में उतना जान नहीं रहती, उतने काम करने का मन नहीं करता, तो साठ साल के बाद जो उसके चालीस साल बचे हैं, उन चालीस साल में अपनी जिंदगी में कैसे वो चलाएगा, उसके लिए उसे पैसा इकट्ठा करना पड़ता है। और उस पैसा इकट्ठा करने के अंदर एम्प्लॉय भी कंट्रीब्यूट करता है और एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूट करता है। तो ये आपका है एम्प्लॉय और ये आपकी कंपनी। तो गवर्नमेंट ने क्या फैसिलिटी निकाल रखी है कि भैया इस एम्प्लॉय के नाम पे बना दो एक रिटायरमेंट फंड, और ये पैसा वो निकाल पाएगा at the end of retirement. ठीक है, तो मान लो हर साल एम्प्लॉय यहाँ पे जमा करवा रहा है दस हजार रुपए अपनी जेब से। मतलब मान लो अगर किसी कंपनी का मैं एम्प्लॉय हूं तो मैंने अपने अकाउंट से दस हजार रुपए ट्रांसफर कर दिए अपने रिटायरमेंट फंड के अंदर। मान लो मैंने S I, S I P नहीं, साल में एक बार दे रहा हूँ, दस हजार रुपए दे दिए मैंने, या महीने में दस हजार रुपए दे रहा हूँ, चलो महीने में दस हजार रुपए दे रहा हूँ, हटाओ दस हजार नहीं हजार कर लेते हैं, लॉजिकल लगेगा। हर महीने हजार रुपये कहाँ डाल रहा हूँ मैं, मेरे प्रोविडेंट फंड में हर महीने डाल रहा हूँ हजार रुपए। अच्छा, फिर कंपनी ने क्या बोला, कंपनी ने बोला भाई देखो क्योंकि हमें भी फिक्र है आपकी, हमें भी अपने इंप्लॉय की फिक्र है, तो कंपनी ने बोला मैं अपनी जेब से निकाल कर हजार रुपए आपके अकाउंट में डालूँगी। ये बात समझने की है, कंपनी ने हजार रुपए जमा करवाए हैं मेरे रिटायरमेंट फंड में, यानी वो हजार रुपए कंपनी ने मेरे को नहीं दिए, मेरे नाम पर जो रिटायरमेंट फंड है उसमें जमा करवाए हैं। तो जाहिर सी बात है ये पैसा मुझे अभी तो नहीं मिलेगा, ये पैसा मुझे कब मिलेगा, at the end of my retirement. But company का तो खर्चा हो गया ना भाई। मान लो ये कंपनी इस इंप्लॉय को दस हजार रुपए महीना देती है, ये सैलरी है इस इंप्लॉय की, तो मैं इंप्लॉय हूं, मेरे पे दस हजार रुपए आए, मैंने हजार रुपए अपने पीएफ में डाल दिए, मेरे पे कितने बच गए, नौ हजार। अब इस नौ हजार का मैं क्या करूंगा, अपना घर खर्च चलाऊंगा। हजार रुपए मैंने उसमें से कहाँ डाल दिए, अपने रिटायरमेंट फंड में। फिर कंपनी ने क्या करा, उसने मेरी हेल्प करने के लिए हजार रुपए अपनी ही जेब से निकाले और मेरे अकाउंट में डाल दिए। तो जो हजार रुपए कंपनी ने डाले हैं वो मुझे अभी तो नहीं मिलेंगे, बट मुझे कब मिलेंगे, फ्यूचर में। तो अगर मैं आज की बात करूं और कोई मुझसे पूछे कि बताओ आपकी सैलरी कितनी है, तो मैं बोलूंगा मेरी सैलरी है दस हजार, क्योंकि मेरे को कितने पैसे मिले एम्प्लॉयर से, दस हजार। लेकिन मैं उस कंपनी से पूछूं कि कंपनी आप बताओ इस एम्प्लॉय को रखने पर, इस एम्प्लॉय को रखने में आप पे कितना खर्चा होता है, तो वो बोलेगा ग्यारह हजार।
आ रही बात समझ में? वो क्या बोलेगा, ग्यारह हजार क्यों, दस तो वो मुझे दे रहा है और एक हजार रुपए मेरे नाम से मेरे रिटायरमेंट फंड अकाउंट के अंदर जमा करवा रहा है, तो उसकी जेब से तो ग्यारह हजार रुपए जा रहा है ना। तो ये होता है प्रोविडेंट फंड स्कीम में रिटायरमेंट के लिए पैसे को डिपॉजिट करना। इसमें इंप्लॉय भी डिपॉजिट करता है अपनी सैलरी में से और एम्प्लॉयर करता है अपनी जेब में से। तो बात समझ में आ गई। टेक्निकली इसे हम बोलते हैं एम्प्लॉय कॉस्ट और इसे हम बोलते हैं एम्प्लॉय अर्निंग। शब्दों पर ध्यान देना क्योंकि एक एक शब्द से मीनिंग बदल जाता है। अर्निंग से मतलब है एज एन एम्प्लॉय मुझे कितने पैसे मिलते हैं हर महीने, दस हजार रुपए मिलते हैं जी, बट कंपनी का खर्चा कितना हो रहा है, ग्यारह हजार रुपए। ये हजार रुपए मुझे कब मिलेंगे, मेरे रिटायरमेंट पर। तो यह है मेरा प्रोविडेंट फंड का कॉन्सेप्ट। बट आप टेंशन मत लो, धीरे धीरे कंपनियाँ इस पीएफ वाले कॉन्सेप्ट को शायद फ्यूचर में खत्म कर देंगी, क्योंकि गवर्नमेंट अब अपने ऊपर बोझ रखना नहीं चाहती है। ये स्कीम पहले गवर्नमेंट ने चलाई थी आज के तीस चालीस साल पहले। गवर्नमेंट को उस समय टेंशन थी कि जो एम्प्लॉय हमारी गवर्नमेंट में काम कर रहा है रिटायरमेंट उसका क्या होगा, तो उनकी हेल्प करने के लिए गवर्नमेंट ने उस टाइम पर वो स्कीम चलाई थी। बट धीरे धीरे गवर्नमेंट अब चाहती है कि एम्प्लॉय अपने आप से खुद के लिए रिटायरमेंट प्लान करे। तो आप जब तक सीए बनेंगे या जिस कंपनी में आप जाएँगे, चांसेस थोड़े से कम है कि कंपनी आपके बिहाफ पर पीएफ में कंट्रीब्यूशन करे। कंपनियाँ ऐसा अब नहीं करती हैं, कंपनी आपको सैलरी देगी, भाई ये सैलरी है, करना है तो करो वरना नमस्ते। तो सीधी सी बात यह है। तो भाई इंप्लॉयर, अब ध्यान देना, अच्छा मैं, मेरा सवाल, मेरा सवाल मुझे बताओ, ये effective hourly cost of employee मैं किसके लिए निकाल रहा हूँ, एम्प्लॉय के लिए या एम्प्लॉयर के लिए? तो भाई साहब ये निकाल रहा हूँ मैं एम्प्लॉयर की व्यू पॉइंट से। एम्प्लॉयर सोच रहा है कि मुझे एक घंटे अगर काम कराऊं इस वर्कर एक्स से तो कितना खर्चा आता है। तो जो कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉयर करेगा, ये खर्चा एम्प्लॉय, जो कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉयर करेगा वो भी तो खर्चे का पार्ट बनेगा। ये वाली बात जो मैंने बताई भी आपको यहाँ पर ग्यारह हजार रुपए, तो ten percent of salary and DA, तो यानी कि ये होगा टेन परसेंट ऑफ एक बीस प्लस चौबीस, एक बीस प्लस चौबीस कितना आ गया ये चौदह चार सौ। आइए सबको जोड़ लेते हैं, एक बीस प्लस चौबीस अट्ठाईस आठ सौ तीस और चौदह चार सौ, ये आ गया मेरा दो बहत्तर, सॉरी दो सत्रह दो सौ, इक्कीस बहत्तर जीरो जीरो डिवाइड बाई, नीचे कहता है X work two thousand four hundred hours per annum, पूरे साल में चौबीस सौ घंटे काम करता है, out of which four hundred hours are non productive, production नहीं हो रहा है, and treated as normal, normal idle time. तो मैं क्या करूँगा, चौबीस सौ घंटे माइनस चार सौ घंटे, और जो भी अमाउंट आएगा वो मेरा आंसर होगा, और ये आ रहा है मेरा एक सौ आठ पॉइंट साठ। तो लो जी क्वेश्चन नंबर वन मेरा यहां पर हो गया है कंप्लीट। तो ये था जी इफेक्टिव आवरली कॉस्ट को निकालने का कॉन्सेप्ट, और उसके ऊपर हमने एक क्वेश्चन कर लिए है। चलिए अब बढ़ते हैं जी आगे।
क्वेश्चन नंबर दो करेंगे अब। क्वेश्चन नंबर दो कहता है in a factory working six days in a week, एक हफ्ते में छह दिन काम कर रहे हैं। देखो धीरे धीरे ना ये कॉन्सेप्ट भी चेंज होगा। अभी पहले क्या होता था, संडे छुट्टी रहा करती थी और मंडे टू सैटरडे लोग काम करते थे कंपनीज में, बट धीरे धीरे ये फाइव डेज वर्किंग में कन्वर्ट होते जा रहा है, बिकॉज हम धीरे धीरे हिंदुस्तान के बाहर जो कंपनियां काम करती हैं उसे कॉपी करते रहते हैं। तो धीरे धीरे ना अब जितनी भी एमएनसीज हैं वहां पर आप देखोगे फाइव डेज वर्किंग मिलेगा आपको। सैटरडे संडे लाइफ को एंजॉय करो, एंजॉय तो नहीं, सैटरडे घर के सारे काम करो और संडे एंजॉय करो। तो पहले क्या था, in a factory working six days a week eight hours each day, हफ्ते में छह दिन और एक दिन में आठ घंटे काम होता है। A worker is paid at rupees hundred per day basic plus DA at the rate one twenty percent of basic. अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ, बेसिक है सौ रुपए और डीए कितना है एक सौ बीस परसेंट ऑफ बेसिक, तो सौ का एक सौ बीस में कितना होगा एक सौ बीस, तो कुल मिला कितना हो गया ये दो सौ बीस, है ना, पर डे, ये दो सौ बीस हुआ पर डे। अच्छा, कहता है he is allowed to, he is allowed to take thirty minutes off during his hour shift for meals break, खाना खा लो, and ten minute for, uh, recess of rest. कुल मिलाकर ये तीस मिनट और दस मिनट, ये क्या है मेरा नॉर्मल आइडल टाइम। क्या है ये normal idle time during a week, underline करो शब्द वीक, यहां पूरे वीक की बात करी, वीक बोले तो छह दिन, नॉट सात। तो ध्यान दो जरा, दो सौ बीस गुना अगर मैं छह कर दूं, दो सौ बीस गुना अगर मैं छह कर दूं कितना आ गया ये तेरह सौ बीस। अब मैं निकालने जा रहा हूं effective hours, total effective hours. तो ध्यान देना, आठ घंटे काम होता है डेली, तो यहां पे निकालने जा रहा हूं मैं टोटल इफेक्टिव आवर्स। आठ घंटे काम होता है डेली, इसमें नॉर्मल कितना ब्रेक है, तीस मिनट का वो और दस मिनट का वो, यानी चालीस मिनट डिवाइड बाय कर रहा हूं मैं साठ, बिकॉज एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, मल्टीप्लाइड बाय सिक्स डेज, तो ये आ गया मेरा forty four hours, forty four hours, यानी पूरे हफ्ते में चौवालीस घंटे इफेक्टिवली काम होना चाहिए था। ऑलराइट, अच्छा जी, अब बढ़ते हैं आगे। During a week his card showed that his time was chargeable to. अच्छा, एक वर्कर ने काम किया है, जॉब एक्स पे लगाए हैं पंद्रह घंटे, जॉब वाई पे लगाए हैं बारह घंटे और जॉब जेड पे लगाए हैं तेरह घंटे। अगर मैं इन तीनों को ऐड कर दूं कितना आ रहा है ये, ये आ रहा है चालीस घंटे। फिर ये बोलता है the time not booked was wasted while waiting for a job. ओ, काम चौवालीस घंटे करना चाहिए था बट करा सिर्फ चालीस घंटे है, तो चार घंटे क्या है फिर ये ये चार घंटे है एबनॉर्मल आइडल टाइम यानी एबनॉर्मल लॉस। कहता है in costing state how would you allocate the wages of the worker for the week. तो कहने का मतलब है कि जो पेमेंट हम कर रहे हैं वर्कर को उसे हम कैसे कैसे चार्ज करेंगे। तो देखो पहले तो मैं यहां पे निकाल लेता हूं इफेक्टिव आवरली कॉस्ट। भाई तेरह सौ बीस रुपए पूरे हफ्ते खर्चा है और चवालीस रुपए क्या, चवालीस घंटे क्या है मेरा इफेक्टिव आवर, तो तेरह सौ बीस बटा चवालीस, तो ये आ गया मेरा तीस घंटे, सॉरी तीस रुपए, तीस रुपए पर आवर नॉट घंटे। अब करना क्या है देखो, पंद्रह गुना तीस ये लगेगा जॉब एक्स के ऊपर, बारह गुना तीस ये लगेगा जॉब वाई के ऊपर, और तेरह गुना तीस ये लगेगा जॉब जेड के ऊपर। ये क्या है, ये कहलाएगी labour cost for job X Y and Z. और चार घंटे का जो लॉस हुआ है ना, तो तीस गुना चार ये बन जाएगा मेरा एबनॉर्मल लॉस, और ये कहां जाएगा, ये कॉस्टिंग प्रॉफिट लॉस में जाएगा एज लॉस। तो यहां पर क्या किया मैंने, यहां पे मैंने इफेक्टिव आवरली कॉस्ट निकालकर जहां जहां उसने काम किया है उतना खर्चा वहां पे चार्ज कर दिया। तीस रुपए घंटे लगता है, तीस रुपए घंटा पड़ता है, पंद्रह घंटे काम किया जॉब एक्स पर, तो भाई तीस गुना पंद्रह as direct labour cost job X में चार्ज कर दो। जॉब वाई में काम करा बारह घंटा, तो बारह घंटा गुना तीस रुपए पर घंटा, इतने पैसे जॉब वाई में चार्ज कर दो as direct labour cost. Job Z वहां पे काम करा तेरह घंटा, तो तेरह घंटा गुना तीस रुपए पर घंटा, इतना पैसा चार्ज कर दो जॉब जेड के अंदर। बाकी बचे चार घंटे जहां पे उसने काम ही नहीं करा, वो चार घंटे मेरे एबनॉर्मल लॉस। तो चार गुना तीस ये मेरी कॉस्ट नहीं है, एक सौ बीस रुपए इज माई लॉस। तो ये loss costing profit and loss account के अंदर लॉस के रूप में जाएगा। तो ये है जी क्वेश्चन नंबर टू, यह है मेरा क्वेश्चन नंबर टू। ये चैप्टर बड़ा आसान है और ये जो क्वेश्चन मैंने करवाया है इफेक्टिव, ये जो कॉन्सेप्ट मैंने करवाया है, ये कॉन्सेप्ट ना मतलब एग्जाम के व्यू पॉइंट से कम इंपॉर्टेंट है, बट कम है इसका मतलब ये नहीं कि इसे छोड़ देंगे आप। एग्जाम के व्यू पॉइंट से कम था ये वाला कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट, बिकॉज इसका यूज ना बाकी कॉन्सेप्ट के अंदर या बाकी क्वेश्चन के अंदर ऑटोमेटिकली हो जाता है। तो स्पेसिफिकली इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर क्वेश्चन आने के चांस थोड़े से कम है। हाँ, ऐसा हो सकता है कि एमसीक्यू के अंदर एक क्वेश्चन एक आध दो नंबर का आ जाए, एक या दो क्वेश्चन इसके ऊपर आ जाए, ऐसा हो सकता है, बट स्पेसिफिकली इस पर कोई बड़ा क्वेश्चन आएगा ऐसा नहीं है। तो आपने करना क्या है, आपने कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना है और ये रहा आपका कॉन्सेप्ट। चलिए अब बढ़ते हैं आगे, अब बढ़ते हैं जी आगे। चलना है बड़े आराम आराम से, जल्दबाजी नहीं करनी, ये नहीं कि, अ, वीडियो की स्पीड बहुत ज्यादा बढ़ा दो, समझते हुए चलना आगे। ट्रीटमेंट ऑफ ओवर टाइम, देखो ये कॉन्सेप्ट ना आपका वेरी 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 इंपॉर्टेंट।
एग्जाम में इस कॉन्सेप्ट के ऊपर क्वेश्चन अगर आया तो आठ नंबर से ऊपर का आएगा। अब वो बारह का आएगा, सोलह का आएगा, दस का आएगा, ये तो कह नहीं सकते, बट आएगा तो आठ से ऊपर का आएगा, क्योंकि इस कॉन्सेप्ट के अंदर हल्की सी डेप्थ है। ये कॉन्सेप्ट आखिर है क्या? वर्ड है हमारा ओवर टाइम। क्या मतलब होता है ओवर टाइम का? ओवर टाइम का मतलब होता है नॉर्मल टाइम के अलावा भी काम करना। जैसे मान लो एक कंपनी है, उसका जॉब टाइम है नाइन टू फाइव थर्टी। क्या टाइमिंग है? नाइन टू फाइव थर्टी। नौ बजे पहुंचना है और साढ़े पांच बजे निकल लेना है। तो नाइन टू फाइव थर्टी क्या है? नॉर्मल टाइम। नॉर्मल टाइम में काम करने के लिए पेमेंट मिल रही होगी। अच्छा, बट कभी कभी क्या हो सकता है कि ओवर टाइम करना पड़े। मान लो क्लोजिंग आ गई, या साल में आईटीआर भरने का टाइम आ गया, या कुछ भी रीजन है, काम का लोड है कंपनी के ऊपर, तो क्या करना पड़ता है? ओवर टाइम। ओवर टाइम का मतलब क्या होता है? नौ से पहले आपको एक्स्ट्रा बैठ के काम करना पड़ा, या साढ़े पांच के बाद आपको एक्स्ट्रा बैठ के काम करना पड़ा, उसे बोलते हैं ओवर टाइम। या फिर ऐसा भी सकता है कि आपको सैटरडे बुला लिया, जिस दिन छुट्टी दो दिन बुला लिया, आपको संडे बुला लिया, या मान लो कोई पब्लिक हॉलीडे था, मान लो छब्बीस जनवरी थी, आपको मगर बुला लिया, मान लो पंद्रह अगस्त थी, आपको मगर बुला लिया, मान लो छुट्टी थी दिवाली की मगर आपको बुला लिया, छुट्टी थी होली की मगर आपको बुला लिया, है ना। तो कहने का मतलब कोई ऐसे दिन आपको बुला लिया जिस दिन छुट्टी थी और आपने जाके काम किया, तो इसको बोलते हैं ओवर टाइम। अब सवाल यह है, अगर मान लो कोई वर्कर काम कर रहा है नॉर्मल टाइम में नाइन टू फाइव थर्टी और उसको मान लो मिल रहा है सौ रुपए घंटा, तो भाई अगर वो ओवर टाइम करेगा तो सौ रुपए पे तो काम नहीं करेगा वो। वो क्या बोलेगा, साहब संडे को बुला रहे हो, त्योहार की ऐसी तैसी कर रहे हो, शाम को रुकवा रहे हो, बंदी से मिल नहीं पा रहा हूं, सुबह बुलवा रहे हो, जल्दी उठ के आ रहा हूं नहाए धोए बिना, मुझे कुछ तो इंसेंटिव दो, मतलब सौ रुपए से ऊपर कुछ तो दो। तो कहने का मतलब है अगर ओवर टाइम में वो पेमेंट करे, ओवर टाइम में वो काम करेगा तो उसको मिलने वाली पेमेंट सौ रुपए घंटा से ज्यादा ही होगी। तो इस कॉन्सेप्ट के अंदर हमें यही सीखना है कि जो भी हमने ओवर टाइम पे किया है या फिर जो भी हम ओवर टाइम पे करेंगे, जो भी हमने ओवर टाइम पे किया है या फिर जो भी हम ओवर टाइम पे करेंगे, उस ओवर टाइम को हमने खर्चे में कहां डालना है? हमने उसे लेबर कॉस्ट मानना है या फिर हमने उसे ओवरहेड मानना है, मतलब फैक्ट्री ओवरहेड मानना है, या हमने उसे एबनॉर्मल लॉस मानना है। बस इसी बात की समझ के लिए हम ये पढ़ रहे हैं कॉन्सेप्ट। हमने उसे मानना क्या है, लेबर कॉस्ट मानेंगे या फैक्ट्री ओवरहेड मानेंगे या एबनॉर्मल लॉस मानेंगे, आखिर मानना क्या ये बताओ। तो ये रहा आपका टेबल। सबसे पहले पढ़ेंगे case number two. Case number two, when overtime is desired at customers request to complete the work instantly. हुआ क्या, हमें ओवरटाइम करना पड़ा, क्यों? कस्टमर ने हमसे रिक्वेस्ट की, बोला भाई साहब मेरी कल शादी है, ये कोट पैंट और ये सूट बूट प्लीज आज रात में दो तीन बजे तक दुकान खोलकर इसे प्लीज बना दो, मैं आपको एक्स्ट्रा पैसे दूंगा। तो भाई साहब अगर मेरा वर्कर किसी कस्टमर के चक्कर में रात भर रुक कर, रात भर रुक कर उसके लिए सूट बनाएगा, उसके लिए टेलरिंग करेगा और उसको जो मैं पेमेंट दूंगा एक्स्ट्रा, वो सारी पेमेंट कैसे लूंगा मैं? कस्टमर से। तो इस केस में क्या होगा, जो भी हम ओवर टाइम पेमेंट करेंगे वो पूरे का पूरा खर्चा हम कस्टमर से चार्ज करेंगे। यानी कि जो उसका ऑर्डर है, जो उसकी जॉब है, उसकी जॉब कॉस्ट निकालते वक्त जो भी हमने एक्स्ट्रा पे किया है कस्टमर को ओवर टाइम करने के लिए, वो सारा का सारा खर्चा कस्टमर के माथे पे मढ़ देंगे और कस्टमर से बोलेंगे भैया एक्स्ट्रा पैसे लाओ। ये था मेरा case number two. Case number three पढ़ेंगे अब। When overtime is worked to make up any shortfall in production due to abnormal situation. एक दिन ऐसा हुआ, सारे के सारे वर्कर फैक्ट्री में आ गए, वो आराम से अपना हाथ वाथ धोकर प्रोडक्शन करने के लिए तैयार बैठे थे। उन्होंने जैसे ही मशीन को ऑन किया, इलेक्ट्रिक सर्किट हो गया, धमाका बोल गया और पूरी बिजली की वायरिंग फूक गई। अब हुआ क्या, चार घंटे बैठे रहे वो, मैकेनिक आया, इलेक्ट्रिशियन आया, उसने सारी वायरिंग ठीक करी, मोटे मोटे तार लगाए बढ़िया क्वालिटी के ताकि दोबारा ना फूके। उस चार घंटे की पेमेंट तो करेंगे करेंगे हम, पहली बात तो वो हमारा क्या abnormal loss as per concept number one. लेकिन हुआ क्या, जो चार घंटे काम नहीं हो पाया तो कंपनी के मालिक ने बोला भाई सुन लो सब वर्कर लोगों, आज चार घंटे सुबह खाली बैठे रहे हो आप, मैं पेमेंट करूंगा उसकी, because गलती मेरी थी आपकी नहीं थी। एम्प्लॉय ने कहा ठीक है सर। बोला सुनो, शाम को चार घंटे सब लोग ओवर टाइम करके जाएंगे, यानी सब के सब लोग क्या करेंगे, ओवर टाइम। तो भाई साहब वो जो ओवर टाइम करना पड़ रहा है ना ड्यू टू एबनॉर्मल सिचुएशन, उसके लिए दी जाने वाली पेमेंट को हम कॉस्ट नहीं लॉस मानेंगे, because it was happen due to abnormal situation. और एबनॉर्मल रीजन है तो भाई हमेशा लॉस है, सीधे कॉस्टिंग पीएल में जाएगा, ना कस्टमर से चार्ज करेंगे, ना डायरेक्ट लेबर कॉस्ट मानेंगे, ना ओवरहेड मानेंगे, सीधे मानेंगे लॉस। ये था मेरा case number two. Case number चार पे आ जाओ। केस नंबर चार, when overtime is worked, underline करो शब्द इररेगुलरली, इस शब्द को खास अंडरलाइन करो इररेगुलरली, और यहां पे लिखो कभी कभी, कभी कभी, कभी कभी, वो वाला कभी कभी है तो कभी कभी, यानी ओवर टाइम करना तो पड़ता है जी, हम पे ऑर्डर ज्यादा है जी, ओवर टाइम तो करना पड़ता है जी, ऑर्डर हम पे ज्यादा है जी, बट कभी कभी करना पड़ता है, अक्सर नहीं करना पड़ता। तो इस केस में क्या करेंगे हम, जो भी हम ओवर टाइम पे करेंगे उसको हम प्रोडक्शन ओवरहेड में ऐड कर देंगे।
उसको हम कहां ऐड करेंगे? प्रोडक्शन ओवरहेड में। लेबर कॉस्ट नहीं मानेंगे, प्रोडक्शन ओवरहेड में ऐड करेंगे। अच्छा, उसके बाद अब आओ आखिर में केस नंबर वन। आपके मन में आ रहा होगा सर केस नंबर वन लिखा सबसे पहले है, करवा सबसे बाद में रहे हो। अरे एक सीक्वेंस है ना भाई, कॉन्सेप्ट कैसे सिखाना है या आपकी बुद्धि में उसे कैसे बैठाना है, इसका एक तरीका है, एक रूट है। उस रूट को फॉलो नहीं करूंगा ना तो आपको वो बात आपके मन में बिठा नहीं पाऊंगा। तो पहले बेस बनता है easy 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 and then आखिरी में डिफिकल्ट। बट घबराना मत, केस वन डिफिकल्ट नहीं है। आपको लग रहा हो सर आपने ये वाली बात बोल दी, अब तो मुझे पता लग रहा है केस वन डिफिकल्ट है, बहुत ईजी है। When overtime is required regularly, underline करो शब्द रेगुलरली। यहां पे क्या लिखा था? इरेगुलरली, कभी कभी, और यहां पे क्या लिखा हुआ? रेगुलरली, मतलब हमेशा। केस नंबर वन और केस नंबर फोर में क्या फर्क है? केस नंबर वन तब लगेगा जब हम हमेशा करवाते हैं ओवर टाइम। आपके मन में सवाल आना चाहिए सर हमेशा क्यों करवा रहे हैं ओवर टाइम? अगर हमारे पास ऑर्डर ज्यादा है तो हम ऐसा क्यों ना करें और इंप्लॉइज को मार्केट से हायर कर लें, अपनी लेबर फोर्स को बढ़ा लें। हाँ बिल्कुल सही कहा आपने, मगर प्रॉब्लम यह है कि जो स्किल्स चाहिए वैसा वर्कर मार्केट में अवेलेबल ही नहीं है। मान लो आप सीए बन गए, जो कि बनोगे ही, सीए बनने के बाद <coughs> आपने ले लिया बैंक ऑडिट वाला काम। क्या काम ले लिया आपने? Bank audit. आपके पास एक ही बंदा है सिर्फ जिसको नॉलेज है बैंक ऑडिट की, और बाकी सारे आर्टिकल हैं पुराने या फिर नए नए, सॉरी पुराने नहीं नए नए आर्टिकल हैं, उन्हें पता नहीं इतना। अब काम करवाना है, एक ही बंदा, क्या कराओगे आप? रोज बेटा ओवर टाइम कर, रोज शाम में बैठ, रोज शाम में बैठ, रोज शाम में बैठ, एक्स्ट्रा पेमेंट तो करूंगा बट रोज बैठना पड़ेगा रेगुलरली। क्यों भाई? मार्केट के अंदर मुझे मिल ही नहीं रहा, मार्केट के अंदर मुझे मिल ही नहीं रहा इंप्लॉय, तो मैं क्या करूं, मेरी मजबूरी है। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में जो हम ओवर टाइम पे करेंगे ना, उस ओवर टाइम से हम जो हम ओवर टाइम पे करेंगे, तो case one, overtime payment is charge to product using inflated wage rate. अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में आपको बताना चाहूं तो ये होती क्या है इन्फ्लेटेड वेज रेट। देखो पहली बात तो यहां पर चार्ज करेंगे हम इन्फ्लेटेड वेज रेट, मतलब लेबर कॉस्ट में चार्ज करेंगे, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट के अंदर। अरे चार्ज कैसे करेंगे, होती क्या है मेरी इन्फ्लेटेड वेज रेट, आइए इसके बारे में बताता हूं मैं आपको। अगर सिंपल लैंग्वेज में कहूं तो सिंपल बोलता हूं एवरेज रेट, एवरेज रेट। एक एग्जांपल लेता हूं मैं आपको। मान लो दिन में आठ घंटे काम किया, पेमेंट मिली सौ रुपए के हिसाब से, तो मिल गए आठ सौ रुपए। ओके, शाम को दो घंटे काम किया, पेमेंट मिली मान लो दो सौ रुपए के हिसाब से, तो मिल गए चार सौ रुपए। तो मोटे तौर पे अगर कहूं तो आठ गुना सौ आठ सौ, दो गुना दो चार सौ, तो इसको मिल गए बारह सौ रुपए। कितने घंटे काम करके? दस घंटे। तो मैं अगर निकालूं एवरेज रेट यानी एवरेज वेज रेट, तो क्या बोलूंगा? बारह सौ बटा दस घंटे, यानी कि एक सौ बीस रुपए पर घंटा। लो जी, एक सौ बीस रुपए पर घंटा, यही होती है मेरी इन्फ्लेटेड वेज रेट। अब इस दस घंटे में मान लो इसने, इस दस घंटे में मान लो इसने छह घंटे काम किया प्रोडक्ट ए के लिए और मान लो चार घंटे काम किया प्रोडक्ट बी के लिए, तो हम क्या बोलेंगे? छह गुना एक सौ बीस ये चार्ज कर दो प्रोडक्ट ए में और चार गुना एक सौ बीस ये चार्ज कर दो प्रोडक्ट बी में। तो ये होती है मेरी inflated wage rate. Simple language में कहूं एवरेज रेट। इसका मैंने यहां पर एक एग्जांपल भी ले लिया है, हालांकि आपको एग्जांपल से मैंने समझा दिया है, वही कहानी मैंने यहां पर करी है, एक एग्जांपल लिया है, एग्जांपल आप समझ जाएंगे, वही सिंपल वाली बात है। कितने घंटे काम किया क्या रेट, फिर कितने घंटे काम किया क्या रेट, वही सेम, टोटल पेमेंट कितनी मिली, टोटल कितने घंटे काम किया, तो टोटल पेमेंट डिवाइड बाई कितने घंटे काम किया, ये आ गई मेरी एवरेज रेट। अब एवरेज रेट है तो जहां पे जितने घंटे काम किया उतने घंटे चार्ज कर दो, तो ये है मेरा इन्फ्लेटेड वेज रेट को निकालने का फॉर्मूला, ठीक है। और यहां पर चार्ज का पूरा का पूरा खर्चा एज डायरेक्ट लेबर कॉस्ट लिख दिया मैंने डीएलसी। चलिए अब बढ़ते हैं आगे और करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन very very important question, very very important. Exam में ऐसा सिमिलर क्वेश्चन जब भी आया है बारह नंबर का आया है। चलिए पढ़ते हैं। In a factory the basic wage rate is hundred per hour, यानी एक घंटे के सौ रुपए मिलते हैं normally, okay. And over time rate are as follows, before and after normal working hours, मतलब नौ से पहले या साढ़े पांच के बाद, तो क्या पेमेंट करते हैं? One seventy five percent of basic wage rate, तो यानी कि वन सेवेंटी फाइव परसेंट किसका? सौ रुपए का। कितना आ जाएगा? One seventy five per hour, okay. Sunday and holidays, अगर संडे को बुलाएं हॉलीडे को बुलाएं तो दो सौ पच्चीस percent of basic wage rate, तो भाई साहब दो सौ पच्चीस परसेंट ऑफ सौ यानी दो सौ पच्चीस रुपए घंटा। वाओ, ठीक है। कह रहा during the previous year the following hours were worked, normal time काम किया गया एक लाख घंटे, ओवर टाइम बिफोर आफ्टर काम किया गया बीस हजार घंटे, and over time Sunday Saturday को किया गया, संडे हॉलीडे किया गया पांच घंटे, पांच हजार घंटे। एक लाख की पेमेंट करेंगे हम सौ रुपए के हिसाब से, बीस हजार की पेमेंट की होगी हमने एक सौ पचहत्तर के हिसाब से, और पांच हजार की पेमेंट की होगी हमने दो सौ पच्चीस के हिसाब से। तो मैं अगर आपको बोलूं कि भाई यहां तक की इंफॉर्मेशन जो हमने पढ़ी है इसके बेस पर आप मुझे एक एवरेज रेट निकाल कर बताओ, तो क्या पॉसिबल है? एवरेज रेट, एवरेज रेट क्या पॉसिबल है? तो भाई देखो एक लाख गुना सौ कितना हो गया ये? सौ लाख।
बीस हजार गुना एक सौ पिचहत्तर कितना हो गया? पैंतीस लाख। पांच हजार गुना दो सौ पच्चीस कितना हो गया? ग्यारह लाख पच्चीस हजार। ऐड कर दो भाई, ये आ गया मेरा एक सौ छियालीस लाख पच्चीस हजार। तो भाई एक सौ छियालीस पच्चीस हजार, यानी इसे मैं कह दूं अगर ए और इसे कह दूं अगर बी, तो भाई साहब ए बटा बी क्या हो गया? तो डिवाइड बाई करना पड़ेगा एक लाख पच्चीस हजार। तो ये आ गया मेरा वन वन सेवन। तो ये है मेरी इन्फ्लेटेड वेज रेट, यानी कि एवरेज रेट। यहां तक मामला ओके है? मुश्किल से मुश्किल सवाल, मुश्किल से मुश्किल क्वेश्चन, कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हो तो आसान हो जाता है। चलिए अब पढ़ते हैं आगे। The following hours have been worked on job Y, sorry job Z, यानी किसी एक जॉब पे कितने कितने घंटे काम किया। नॉर्मल काम किया हजार घंटे, over time before after working वाला है सौ घंटे, संडे काम किया पच्चीस घंटे, कुल मिला के ग्यारह सौ पच्चीस घंटे इस पे काम हुआ है। रिक्वायरमेंट क्या है? रिक्वायरमेंट है, कहता है you are required to calculate labour cost chargeable to product Z and overhead. ये बता रहा है, ये सॉरी पूछ रहा है कि भाई ये बता दो जॉब जेड में कितना खर्चा तो ऐड करेंगे एज डायरेक्ट लेबर कॉस्ट और कितना खर्चा ऐड करेंगे एज ओवरहेड, जरा बता दो इन दी फॉलोइंग केसेस। सबसे पहले करते हैं केस नंबर सी। सबसे पहले करेंगे सी। सी में क्या था? Over time is worked at the request of customer. तो यहां पर क्या बोला था मैंने, अगर कस्टमर की रिक्वेस्ट के ऊपर ओवर टाइम करना पड़ रहा है, अगर कस्टमर की रिक्वेस्ट पे ओवर टाइम करना पड़ रहा है तो जो भी पेमेंट हम देंगे वो सारी की सारी पेमेंट हम कस्टमर से चार्ज करेंगे। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ हजार घंटे की पेमेंट करी सौ रुपए के हिसाब से, सौ घंटे की पेमेंट करी एक सौ पचहत्तर के हिसाब से, और पच्चीस घंटे की पेमेंट करी दो सौ पच्चीस के हिसाब से। तो भाई जो भी अमाउंट यहां पर आएगा इन तीनों को जोड़कर आपस में जोड़ लेंगे और ये पूरे का पूरा खर्चा चार्ज हो जाएगा कस्टमर के ऊपर, यानी ये पूरे का पूरा खर्चा हम कस्टमर से लेंगे। ओके, तो हजार गुना सौ हो गया मेरा एक लाख, सौ गुना एक पचहत्तर हो गया मेरा सत्रह पाँच सौ, और पच्चीस गुना दो सौ पच्चीस हो गया मेरा पाँच छह दो पाँच। ऐड कर दो भाई, यानी एक लाख तेईस हजार एक सौ पच्चीस, एक लाख तेईस हजार एक सौ पच्चीस। तो भाई जो भी हमने कस्टमर की रिक्वेस्ट पे किया है वो पूरे का पूरा खर्चा कहाँ ऐड होगा? ओवर टाइम कॉस्ट के रूप में ऐड हो जाएगा, सॉरी ओवर के रूप में ऐड हो जाएगा जॉब के अंदर। तो ये रहा मेरा केस नंबर तीन, ये रहा, तो ये रहा मेरा एक लाख तेईस हजार एक सौ पच्चीस, यानी कि पूरे का पूरा ओवर टाइम वाला खर्चा मेरा एक लाख तेईस हजार एक सौ पच्चीस कॉस्ट के रूप में ऐड हो जाएगा। कौन सी cost? Direct labour cost. Okay, it is not overhead, it is labour cost.
शायद मैंने, मेरे स्लिप ऑफ टंग हुआ है, मैंने यहाँ पर ओवरहेड बोल दिया है। It is not overhead, it is over time, और ये ऐड होगा as direct labour cost. Okay, अब आते हैं case number two. Case number two कहता है कि when over time is work irregularly. चलो पहले केस वन करते हैं, हटाओ, केस ए करते हैं, हटाओ, पहले केस ए करते हैं। कहता है when where over time is work regularly, regularly बोले तो, रेगुलरली बोले तो केस नंबर वन, और वहाँ पे क्या निकालेंगे, एवरेज रेट, जो कि हम निकाल चुके, कितनी एवरेज रेट है, ग्यारह सौ, सॉरी एक सौ सत्रह, मेरी एवरेज रेट कितनी है, एक सौ सत्रह। तो केस वन क्या बोलता है, कितने आवर्स लगे, ग्यारह सौ पच्चीस घंटे लगे। तो सिंपल सी बात है, केस वन में क्या कर दूँगा मैं, ग्यारह सौ पच्चीस गुना वन वन सेवन, और ये आएगा मेरा एज लेबर कॉस्ट। यह है मेरा case number one, when over time is worked regularly. इसके बाद आ जाओ requirement number, requirement number B, when over time is worked irregularly. तो यहाँ पे क्या बोला था मैंने, जब इरेगुलरली करेंगे तो जितना भी हमने एक्स्ट्रा पेमेंट किया वो कहाँ जाएगा, ओवरहेड में जाएगा। जितना भी हमने एक्स्ट्रा पेमेंट किया वो कहाँ जाएगा, ओवरहेड में जाएगा। अब जरा सुनना मेरी बात बड़े गौर से, case number two very very important, यहां पर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। Case number two is very very important. तो भाई साहब केस नंबर टू बड़े ध्यान से सुनना। रिक्वायरमेंट नंबर तो बी है, रिक्वायरमेंट नंबर तो बी है और केस नंबर है चार। मैंने क्या बोला था यहां पर, मैंने कहा कि जो भी पेमेंट करेंगे ओवर टाइम की वो कहां चल जाएगी, एज ओवरहेड। तो ध्यान दो, एक काम करा है इसने हजार घंटे, एक काम करा है सौ घंटे और एक काम करा है पच्चीस घंटे। यह है नॉर्मल काम, नॉर्मल आवर्स, यह है बिफोर आफ्टर वाले और यह है संडे एंड हॉलीडे वाले। ओके, अच्छा, अब यहां पे लिख रहा हूं मैं डी एल सी और यहां पे लिख रहा हूं मैं ओवरहेड। कौन से वाला ओवरहेड, प्रोडक्शन ओवरहेड। देखो पहले का जो नॉर्मल आवर्स है वहां पे रेट क्या है, सौ रुपए घंटा। तो भाई हजार गुना सौ ये तो आ जाएगा यहां पर, यहां पे कुछ भी नहीं आएगा because कुछ एक्स्ट्रा पे नहीं किया। अब आते हैं सेकंड वाला, बिफोर एंड आफ्टर। सौ घंटे काम किया और रेट क्या है एक सौ पिछहत्तर। तो भाई देखो सौ गुना सौ तो है लेबर कॉस्ट और सौ गुना पिछहत्तर होगा ओवरहेड। आ रही है बात समझ में? मैंने यहां पर पे करा एक सौ पिछहत्तर रुपए घंटे के हिसाब से, सौ रुपए तो है लेबर कॉस्ट और पिछहत्तर रुपए मेरा एक्स्ट्रा। तो मेरा एक्स्ट्रा कहां चले जाएगा, एक्स्ट्रा मेरा कहां चले जाएगा, एक्स्ट्रा मेरा कहां चले जाएगा, ओवरहेड के अंदर। फिर इसके बाद आ जाओ पच्चीस घंटे, इसके बाद आ जाओ पच्चीस घंटे। तो भाई पच्चीस गुना सौ और यहां पर एक्स्ट्रा कितना है एक सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस रेट था तो दो सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस मेरा एक्स्ट्रा था यहां पर, ऐड कर दो सबको। तो भाई सौ गुना पिछहत्तर दस हजार छह सौ पच्चीस, ये तो बनेगा मेरा ओवरहेड का पार्ट, और एक लाख बारह हजार पांच सौ ये बनेगा मेरा लेबर कॉस्ट का पार्ट। तो खर्चे का अलग अलग हेड मैंने आइडेंटिफाई कर लिया। तो ये था मेरा केस नंबर चार, when overtime is worked irregularly, यानी कभी-कभी। तो कभी-कभी वाले केस में क्या होगा, जो भी एक्स्ट्रा टाइम है, जो भी एक्स्ट्रा पेमेंट है, जो भी ओवर टाइम पेमेंट है, उसको हम ओवरहेड में चार्ज करेंगे और बेसिक पेमेंट तक हम लेबर कॉस्ट में चार्ज करेंगे। तो यहां पर मेरा ये क्वेश्चन नंबर तीन पूरी तरह से खत्म हो गया। इसको आराम से देख लो। एग्जाम के लिए ये वाला जो केस नंबर चार है, it is very very important. देखो कस्टमर वाला स्टूडेंट आराम से कर लेता है, रेगुलरली वाला भी आराम से कर लेता है, एवरेज रेट तो निकालनी है। मेन दिक्कत उसको आती है इरेगुलर वाले केस के अंदर, मेन दिक्कत आती है उसको इरेगुलर वाले केस के अंदर। तो इरेगुलर वाले केस के अंदर लेबर कॉस्ट बेसिक तक जाएगा लेबर कॉस्ट में, उसके ऊपर जाएगा प्रोडक्शन ओवरहेड में। ये बस खास बात है। चलिए बढ़े आगे। अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर चार, जिसके बारे में आपको मैंने शुरू में बताया था। इस क्वेश्चन में पहले कंडीशन थी ओवर टाइम पेमेंट करने की कि भाई अगर अड़तालीस घंटे से ज्यादा हो, यानी कि कंडीशन यहां पे लिख देता हूं मैं, condition of paying overtime, condition of paying overtime for more than, for more than forty eight hours in a week, condition of paying overtime for more than forty eight hours in a week is deleted. तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों हो गया? बिकॉज ICAI ने इस क्वेश्चन में एक अमेंडमेंट कर दी, और वो अमेंडमेंट क्या कर दी, उन्होंने एक कंडीशन थी फोर्टी एट आवर्स की, उसको रिमूव कर दिया। लेकिन मजे की बात यह, उसको रिमूव करने के बाद भी आंसर पर कोई चेंज नहीं आया है। इसी वजह से ये क्वेश्चन अटेम्प्ट के लिए, कमिंग अटेम्प्ट्स के लिए इंपॉर्टेंट बन गया है। बिकॉज जहां पर भी ICAI आंसर में चेंज करता है या क्वेश्चन में चेंज करता है या कोई नया कॉन्सेप्ट ऐड कर देता है या फिर नए कोई क्वेश्चन ऐड कर देता है, वो चैप्टर हाईली इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कमिंग अटेम्प्ट के लिए। चलिए पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को। It is seen from the job card for repair of customers equipment that a total of one fifty four labour hours have been put in as detailed below.
यानी कि एक सौ चौवन घंटे काम किया गया है और वो काम किस तरीके से किया गया है वो नीचे दिया गया है। तीन वर्कर हैं, worker A, worker B and worker C. तीन वर्कर है भाई, तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा, मगर यहां पर ऐसा नहीं है, तीनों मिलकर काम कर रहे हैं। Worker A, B and C. Worker A ने Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday कितने कितने घंटे काम किया है, तीनों के बारे में दे रखा है। वर्कर ए ने काम किया उनचास घंटे, वर्कर बी ने काम किया अड़तालीस घंटे, वर्कर सी ने काम किया सत्तावन घंटे। इन दोनों को अगर मैं ऐड करूं तो ये आता है वन फिफ्टी फोर आवर्स। एक बार चेक कर लेता हूं, यस, तो ये इंफॉर्मेशन है। अच्छा, फिर क्वेश्चन ने क्या दे रखा है, worker A paid at rupees two hundred per day of eight hours. एक दिन में आठ घंटे काम किया है और दो सौ रुपए मिले। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि इसकी वेज रेट बता दो मुझे पर आवर, बता सकते हो भाई? दो सौ बटा आठ, तो क्या मुश्किल है, पच्चीस रुपए घंटा। वर्कर बी की बता दो भाई, सौ बटा आठ, साढ़े बारह रुपए घंटा। वर्कर सी तीन सौ बटा आठ, साढ़े सैंतीस रुपए घंटा। तो भाई साहब ये क्या है इसकी, ये है बेसिक वेज रेट, यानी पर आवर बेसिस पे अगर निकालूं तो इतना इतना पेमेंट इन तीनों को किया जाता है। अब बढ़ता हूं आगे। In terms of an award in a labour conciliation the workers are to be paid dearness allowance. Underline करो वर्ड डियरनेस अलाउंस, महंगाई भत्ता। भाई ये वाली क्या थी, ऊपर वाली क्या थी, बेसिक पेमेंट, और नीचे क्या है, डियरनेस अलाउंस, यानी महंगाई भत्ता। यानी कि महंगाई जब धीरे धीरे बढ़ती जाती है तो मिलने वाली सैलरी कम लगने लग जाती है। तो कंपनी ने क्या करा, इनको बोला बेसिक के साथ हम महंगाई भत्ता भी देंगे आपको, और वो देंगे on the basis of cost of living index. जिस शहर में आप रह रहे हो उसका जो भी कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स है उसके बेस पर, मतलब जितनी महंगाई बढ़ी है उसके बेस पर। तो index related to each month, underline करो शब्द ईच मंथ। खास बात, ये डेटा एक वीक का था और ये डेटा मंथ का है। वो डेटा वीक का था और ये डेटा मंथ का है। तो क्या बोला, एक महीने का cost of living index figure कितना है रुपीस में 968 for the relevant month. Month की बात है यहां पर। आगे बढ़ते हैं। Dearness allowance is payable to all workers irrespective of wage rate if they are present और are on leave with wages on all working days. यानी डीए सबको मिलेगा। था ना गाना कद्दू कटेगा सब में बटेगा, वही कहानी यहां पर है, डीए सबको मिलेगा। ईच वर्कर, ध्यान देना, अगले, अगला पैरा पढ़ रहा हूं। Each worker has to work for eight hours on week days.
वीक डेज में आठ घंटे काम करना है। Saturday and Sunday will be weekly holiday, शनिवार इतवार करेंगे पार्टी, छुट्टी रहेगी। However workers may work on Saturdays, शनिवार को मे वर्क, क्या लिखा हुआ मे, यानी वर्क लोड अगर हो तो आप ऑफिस में आके काम कर सकते हैं। Due to exigency of work for four hours, company ने क्या बोला, अगर आप चाहें तो चार घंटे आकर ऑफिस में काम कर सकते हैं। Though full payment of eight hours will be made with no other payment. कह रहा आठ घंटे की पूरी पेमेंट करेंगे हम शनिवार को अगर आप आओगे तो। अच्छा, इस लाइन को खास याद रखना, ये लाइन जो मैंने अंडरलाइन की है। एक काम और करता हूं मैं, इस लाइन को मैं हाईलाइट कर देता हूं। ये लाइन भाई साहब बच्चों को बड़ा कंफ्यूज करती है और बच्चे ठीक भी हैं वहां पर। अब इसके बारे में बात करूंगा मैं, आगे बढ़ते हैं। Over time is paid twice of ordinary wage rate, क्या मतलब है इसका? Over time is paid twice of ordinary wage rate, यानी दिन में अगर दस रुपए घंटा तो शाम में बीस रुपए घंटा। नॉर्मल टाइम में अगर पच्चीस रुपए घंटा तो ओवर टाइम में पचास रुपए घंटा, दुगना। ओके, कहता है if a worker works for more than nine hours in a day, यहां पर पहले कंडीशन और थी, और more than forty eight hours in a week, वो कंडीशन ICAI ने नमस्ते कर दी, वो कंडीशन ICAI ने नमस्ते कर दी। तो यहां पर सिर्फ एक कंडीशन बची है, nine hours in a day. फिर कहता है excluding holidays the total number of work, total number of hours work out to 176 in the relevant month. Again word आ गया मंथ। अच्छा, एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूं, देखो यहां पे गिवन है डियरनेस अलाउंस पूरे महीने का कितना, 968। यहां पे गिवन है पूरे महीने का आवर्स कितना, 176। तो मैं आपको अगर बोलूं कि इन दोनों इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करके आप निकालो डियरनेस अलाउंस पर आवर, तो क्या निकाल सकते हो? बड़ा सिंपल है जी, 968 डिवाइड बाई 176, तो ये आ गया साढ़े पांच रुपए घंटा, साढ़े पांच रुपए घंटा। कोई डाउट? No doubt. अब जरा ऊपर आओ, अब क्वेश्चन में ऊपर आओ। देखो पच्चीस रुपए, साढ़े बारह रुपए और साढ़े सैंतीस रुपए, ये क्या है मेरी बेसिक वेज रेट, और साढ़े पांच रुपए क्या है मेरा डीए पर आवर। अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं, एक बार आंसर पे आ जाओ, पच्चीस रुपए, साढ़े बारह रुपए और साढ़े सैंतीस रुपए, ये क्या है मेरी बेसिक वेज रेट। अगर मैं डीए ऐड कर दूं साढ़े पांच रुपए, तो ये क्या आ गया मेरा वेज रेट पर आवर, यानी वर्कर ए को एक घंटे के साढ़े तीस रुपए पे करूंगा, वर्कर बी को अठारह रुपए पे करूंगा और वर्कर सी को फोर्टी थ्री रुपीज पे करूंगा। बताओ ये वाली बात समझ में आ गई?
बहुत सिंपल बात थी, बहुत सिंपल बात। वर्कर को दो तरीके की पेमेंट कर रहे हैं, बेसिक प्लस डीए। मैंने बेसिक भी निकाल लिया आवरली बेसिस पर, मैंने डीए भी निकाल लिया आवरली बेसिस पर, और दोनों को ऐड कर लिया तो मेरे पास आवरली बेसिस पर वेज रेट आ गई। वेरी वेरी सिंपल, इसमें डिफिकल्ट क्या है? It is very very simple. अच्छा, बात समझ में आ गई? हाँ जी समझ में आ गई। अब बढ़ते हैं आगे। The company's contribution to provident fund and employee state insurance premium are absorbed into overhead. मेरी बात सुनो जरा गौर से। क्वेश्चन ने क्या बोला कि कंपनी जो भी कंट्रीब्यूशन करती है एम्प्लॉय के रिटायरमेंट फंड में और उसके लिए जो इंश्योरेंस लेती है वो वाला खर्चा हम कहां डालते हैं? ओवरहेड के अंदर डालते हैं। अच्छा मुझे एक बात बताओ, क्वेश्चन यहां पे खत्म हो गया है, क्या इस पूरे क्वेश्चन के अंदर कहीं पर भी क्वेश्चन ने प्रोविडेंट फंड की बात की? Answer is no. Employee state insurance premium की बात की? Answer is no. तो इसका मतलब है कल को अगर ICAI इस लाइन को भी काट दे तो भी मेरे आंसर पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, नो इंपैक्ट। तो ये बता दी मैंने आपको फ्यूचर की बात, ऐसा हो सकता है अगले अटेम्प्ट के अंदर ICAI इस क्वेश्चन में इस लाइन को भी काट दे, बिकॉज इस लाइन का कोई इंपैक्ट हमारे क्वेश्चन के आंसर पे है ही नहीं, नो इंपैक्ट। अच्छा जी, रिक्वायरमेंट क्या है? Calculate the wages payable for each worker. अब जरा बात करते हैं दो, आइए दो बातें करते हैं। मुझे क्या निकालना है? वेजेस पेएबल, कि भाई वर्कर ए को, वर्कर बी को और वर्कर सी को कितने कितना पेमेंट करना है, ये निकालना है मुझे। मुझे यहां पे चाहिए दो बातें, एक तो मेरे को चाहिए आवर्स, कितने घंटे काम किया, एक मेरे को चाहिए वेज रेट। तो भाई वेज रेट तो मैंने निकाल लिया है, अभी वेरीफाई कराया था आपको, बेसिक प्लस डीए। मुझे क्या निकालना बाकी है? बस मुझे निकालना है आवर्स, और यही इस क्वेश्चन का, अ, मेन पॉइंट है, यही इस क्वेश्चन का मेन पॉइंट है। सुन लो मेरी बात बड़े गौर से। आइए जरा, क्वेश्चन ने क्या बोला? Overtime is paid twice of ordinary wage rate. आइए जरा मेरी बात सुनना बड़े गौर से। क्वेश्चन ने क्या बोला? Overtime is paid twice of ordinary wage rate. ठीक है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है कि अगर वर्कर एक घंटे ओवर टाइम करेगा तो जो भी उसको नॉर्मल वेज रेट है उसको दुगने रेट में पेमेंट करेंगे। मान लो ऑर्डिनरी वेज रेट है, सपोज करो, अ, अट्ठारह रुपए, मान लो ये नॉर्मल वेज रेट है, और मान लो वर्कर ने काम किया, ये एग्जांपल क्वेश्चन का नहीं है, समझाने ले रहा हूं एग्जांपल। मान लो वर्कर ने काम किया ओवर टाइम एक घंटा, तो बताओ जरा इसको ओवर टाइम पेमेंट कितनी मिलेगी? तो ध्यान देना, ओवर टाइम ओवर टाइम पेमेंट निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, एक घंटे काम किया गुना रेट, रेट करनी पड़ेगी दुगनी, अट्ठारह गुना दो, क्योंकि दुगना मिलेगा ना रेट, ट्वाइस, कितना आ जाएगा ये, छत्तीस रुपए। ऑल राइट। अच्छा, क्या इसी कैलकुलेशन को मैं ऐसे भी कर सकता हूँ कि रेट को मल्टीप्लाई दो से करने की बजाय, रेट को दो से मल्टीप्लाई करने की बजाय मैं ओवर टाइम को दो से मल्टीप्लाई कर दूँ और रेट रहने दूँ एज इट इज अट्ठारह रुपए। बताओ यस और नो? आप बोलोगे सर बात तो सही है, आंसर तो मेरा सेम आ रहा है। भाई ये है मेरा एक तरीका ऑल्टरनेटिव वन, और यह है मेरा एक और तरीका ऑल्टरनेटिव टू। इस क्वेश्चन में आंसर निकालने के लिए इंस्टीट्यूट ने फॉलो करा है ऑल्टरनेटिव नंबर टू, इसीलिए बच्चे इस पॉइंट में कंफ्यूज हो जाते हैं। ऑल्टरनेटिव नंबर टू में क्या करा है इंस्टीट्यूट ने, उन्होंने निकाला है इक्विवेलेंट आवर्स। इसको उसने क्या बोल दिया, इक्विवेलेंट आवर्स, यानी कि रेट को दुगना करने की बजाय उन्होंने ओवर टाइम को दुगना कर दिया। रेट को दुगना करने की बजाय उन्होंने ओवर टाइम को दुगना कर दिया। तो ये वाली बात समझ में आती है क्या? इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में फॉलो करेंगे हम ऑल्टरनेटिव नंबर टू। अगर आप चाहो तो इसको नोट कर लो एग्जांपल को, ऑल्टरनेटिव नंबर टू, यानी काम करा एक घंटे बट पेमेंट मिलेगी दो घंटे के बराबर, यानी इसलिए बोला इक्विवेलेंट, दो घंटे के बराबर मिलेगी पेमेंट। अच्छा जी, अब बात करते हैं ओवर टाइम कैसे निकलेगा इसके ऊपर, और अगर ये बात आप समझ गए तो ये पूरा क्वेश्चन आप कर लोगे। यानी अगला एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं, जहाँ पे मैं बता दूँगा आपको how to calculate equivalent hour. अगर ये वाली बात समझ गए तो बात बन गई। मान लो एक वर्कर ने, मान लो एक वर्कर ने मंडे काम किया साढ़े दस घंटे। अब मुझे यह बता दो कि साढ़े दस घंटे कितने घंटों के बराबर उसको पेमेंट करेंगे। देखो, एक है नॉर्मल टाइम, एक है एक्स्ट्रा टाइम और एक है ओवर टाइम। तीनों को ऐड कर दूँगा, ये आ जाएगा मेरा इक्विवेलेंट टाइम यानी कि इक्विवेलेंट आवर्स। क्वेश्चन ने क्या बोला था, बड़े गौर से सुनना है। आठ घंटे काम करेंगे डेली, तो साढ़े दस घंटे में आठ घंटे तो नॉर्मल टाइम। <coughs> ओवर टाइम कब मिलेगा? जब नौ घंटे से ऊपर हो, यानी कि जो नौवां घंटा हम काम कर रहे हैं उस नौवें घंटे के बराबर ओवर टाइम नहीं मिलेगा। वो हमारा एक्स्ट्रा टाइम तो है बट ओवर टाइम इसके लिए नहीं मिलेगा। ओवर टाइम कब मिलेगा? जब नौ घंटे से ऊपर काम करेंगे। अच्छा, नौ घंटे से ऊपर कितना काम किया? डेढ़ घंटे।
तो मैंने क्या बोला था, हम रेट को दुगना करने के बजाय इसको दुगना कर देंगे। तो भाई आठ घंटे प्लस एक घंटे प्लस तीन घंटे बराबर कितना हो गया, बारह घंटे। यानी कि अगर किसी इंप्लॉय ने मंडे साढ़े दस घंटे काम किया है तो उसको बारह घंटे की पेमेंट मिलेगी। आ गई बात समझ में? इस नौवें घंटे के लिए ओवर टाइम नहीं मिलेगा, because over time condition है नौ घंटे से ज्यादा। इसके बदले उसको नॉर्मल पेमेंट मिलेगी, बट ओवर टाइम के बदले दुगनी पेमेंट मिलेगी। ठीक है, इसके बाद लेता हूं सैटरडे, और यह भी खास है सैटरडे। यहां पर बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, बहुत कंफ्यूज होते हैं, और कंफ्यूज होना उनका लाजमी भी है, because question के अंदर एक ऐसी लाइन लिखी है जो बच्चों को बार बार कंफ्यूज करती है, और मुझे लगता भी है कि वो लाइन जेन्युइन है और बच्चों का लॉजिक भी जेन्युइन है और बच्चे जो बात कह रहे हैं वो भी जेन्युइन है, मगर हमारे ICAI ने उस कंडीशन को ओवर रूल कर दिया, कह लीजिए इग्नोर कर दिया सिंपल लैंग्वेज के अंदर, या सुपरसीड कर दिया किसी और कंडीशन ने। अब मैं लेता हूं इसका एग्जांपल। मान लो किसी इंप्लॉय ने सैटरडे आठ घंटे काम किया। अब बताओ भाई इसका निकालो जरा इक्विवेलेंट टाइम। तो आप बोलोगे भाई सैटरडे तो चार घंटे का टाइम था, तो चार घंटे होगा नॉर्मल टाइम, बिल्कुल ठीक है, चार घंटे होगा नॉर्मल टाइम, बिल्कुल ठीक है। फिर आप बोलोगे अगले चार घंटे तो मेरा एक्स्ट्रा में आएंगे, लेकिन क्योंकि ओवर टाइम तो नौ घंटे से ऊपर है, बिल्कुल ठीक बात है, ओवर टाइम तो नौ घंटे से ऊपर है, बिल्कुल ठीक बात है। तो आप बोलोगे भाई चार प्लस चार और यहां पर तो कुछ है ही नहीं, तो आठ घंटे के बराबर करेंगे पेमेंट। ये बोलोगे आप as per condition of over time. But यहां पर बच्चों को तकलीफ क्या देती है वो मैं दिखाता हूं आपको। यहां पर बच्चों को तकलीफ देती है ये वाली लाइन जो आपसे मैंने हाईलाइट करवाई थी। कह रहा चार घंटे काम करेंगे but full payment of eight hours will be made. ये वाली लाइन ICAI ने इग्नोर कर दी है while making payment for Saturday. मेरे एक लॉजिक के हिसाब से, एक व्यू पॉइंट के हिसाब से तो बात जेन्युइन है कि शनिवार को भी काम करेगा अगर आठ घंटे तो पेमेंट मिलनी चाहिए बारह घंटे की, भले ही ओवर टाइम ना मिले बट पेमेंट मिलनी चाहिए बारह घंटे की। क्यों? क्वेश्चन ने क्या बोला, चार घंटे के बराबर मिलेगी आठ घंटे और आठ प्लस चार होनी चाहिए बारह, बट ICAI ने इस कंडीशन को कर दिया इग्नोर। तो ये मेन समझने की बात है कि ICAI ने सिर्फ और सिर्फ ओवर टाइम वाली कंडीशन को ही तवज्जो दी है, बाकी उस कंडीशन को मार दिया है इग्नोर, नजरअंदाज कर दिया उसको, मुंह फेर लिया उसकी तरफ से। वो है कंडीशन, हमें फर्क नहीं पड़ता। तो आपको ये एग्जाम्पल समझ में आ गया है, तो अब ये क्वेश्चन आपकी समझ में आ गया है। तो देखिए वर्कर ए, वर्कर बी और वर्कर सी में कितने कितने घंटे काम किया है, उसमें कितना नॉर्मल टाइम है, कितना एक्स्ट्रा है, कितना ओवर टाइम है, ये मैंने पूरा बना के आपको यहां पर दे रखा है। एक बार आपको मैं वेरीफाई करवा देता हूं।
देखो भाई, साढ़े दस घंटे काम किया, आठ घंटे नॉर्मल, एक घंटे एक्स्ट्रा, डेढ़ घंटे ओवर टाइम, इसके बदले मिलेगा दुगना, तो भाई आठ प्लस एक प्लस तीन हो गया बारह घंटे। आठ घंटे काम किया तो नॉर्मली काम किया, आठ घंटे आठ ही रहेगा। फिर दोबारा से ये आठ प्लस एक, डेढ़ को मिलेगा दुगना, बारह घंटे। साढ़े नौ घंटे काम किया तो आठ प्लस एक, आधा घंटा ओवर टाइम में गुना कर दो दुगना, दस घंटे के बराबर मिलेगी पेमेंट। आठ प्लस एक प्लस डेढ़ गुना दो मिलेगी बारह घंटे के बराबर, मतलब काम किया उनचास घंटे, पेमेंट मिलेगी चौवन घंटे के बराबर। तो अब ये देखो, ये था मेरा वेज रेट और ये रहे मेरे चौवन घंटे, तो चौवन घंटों को इसको आपस में मल्टीप्लाई कर दो, ये आ गया मेरा answer, total wages payable to worker A. ऐसे आएगा वर्कर बी और ऐसे आएगा वर्कर सी। वर्कर बी में खास कंडीशन ध्यान रखना, सैटरडे वाली, आठ घंटे काम किया है, चार घंटे रहेगा नॉर्मल, चार घंटे रहेगा एक्स्ट्रा, ओवर टाइम है नहीं, तो ये आठ घंटे ही रहेगा, इसको बारह मत कर देना। दिस सैटरडे वाली working is very very important. और जो मैंने अभी एग्जांपल लेकर आपको समझा दिया है, समझ गया, ये सैटरडे वाली working is very very important. तो ये क्वेश्चन आप अब आसानी से कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर चार, ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से, क्योंकि यहां पर अभी भी इस क्वेश्चन में अमेंडमेंट की गुंजाइश है मेरे हिसाब से। देखो मैं जानता हूं लगातार पढ़ाई करने पर आपका मन कई बार बोलता होगा कि यार अब ओवरलोड हो गया है, वीडियो को पॉज करो यार, थोड़ा घूम कर आओ, व्हाट्सअप चेक करो ना, फोन को ऑन करो, Instagram पे कोई वीडियो देख लो ना यार, Youtube पे कोई वीडियो देख लो ना यार, ऐसा मत करो। एक बार सीए बन गए लाइफ आसान हो जाएगी, सीए नहीं बने लाइफ तब भी आसान रहेगी, बट सीए के कंपैरिजन में उतनी आसान शायद ना हो पाए, शायद। तो ये था मेरा क्वेश्चन नंबर चार। बढ़ते हैं आगे, अब आ जाते हैं आगे। अगला कॉन्सेप्ट है हॉलसे एंड रोवन स्कीम। यहां पर बोनस दिया जाता है वर्कर जो टाइम बचा उसके लिए। बेसिकली इसके पीछे क्या है कि आठ घंटे हमने वर्कर को दिए स्टैंडर्ड टाइम, आठ घंटे में काम होना चाहिए, उसने अगर छह घंटे में कर लिया तो दो घंटे उसने बचा लिए। तो यहां पर हम करते क्या है, छह घंटे के बराबर तो उसे करते हैं payment according to wage rate, और दो घंटे के बराबर देते हैं उसका हम बोनस। ठीक है, तो हॉलसे में कैसे निकालेंगे, आवर्स वर्कड गुना wage rate plus hours worked गुना वेज रेट गुना फिफ्टी परसेंट, इतने एरिया को हम हॉलसे में क्या बोलेंगे, बोनस, ये बोनस है। फिर बात करते हैं रोवन की, आवर्स वर्क गुना वेज रेट, आवर्स सेव्ड गुना वेज रेट, और यहां पर रेशियो है time taken to time allowed, और इसे कहते हैं बोनस। तो ये दोनों फॉर्मूले आपने याद कर लेने हैं। और ये जो क्वेश्चन है, ये जो कॉन्सेप्ट है, वेरी वेरी सिंपल है। चलिए क्वेश्चन नंबर पांच करते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच में निकालना है मुझे, अगर इनको हॉलसे स्कीम फॉलो करके पेमेंट दिया जाए तो कितनी पेमेंट मिलेगी। देखो साठ रुपए रेट है पर आवर, आठ घंटे दिए थे, छह घंटे में कर दिया, दो घंटे बचा लिया। तो देखो छह घंटे काम किया तो छह घंटे के तो मिलेंगे साठ रुपए के हिसाब से, दो घंटे के बराबर मिलेगा बोनस, तो दो घंटे काम किया गुना साठ और गुना फिफ्टी परसेंट, इसको प्लस कर लेना, ये आ जाएगा आपका चार सौ बीस। तो ये हो गया मेरा क्वेश्चन नंबर फाइव।
अब सेम क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो भाई छह घंटे काम किया तो छह घंटे काम किया गुना साठ, दो घंटे बचाए तो दो घंटे बचाए गुना साठ, बट रेशियो क्या है, time taken divide by time allowed. तो टेकन कितना, छह घंटे, अलाउड कितना, आठ घंटे, यानी छह बटा आठ। सॉल्व कर लो, ये आ जाएगा साढ़े चार सौ रुपये। एक बार कर लेता हूं। लो जी, क्वेश्चन नंबर छह हो गया, क्वेश्चन नंबर छह हो गया। इसके बाद बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर सात पर। इसके बाद बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर सात पर। क्वेश्चन नंबर सात, good question. Question number seven is very very good question. चलिए क्वेश्चन नंबर सात कहता है A and B two workman produce same product using same material, normal wage rate is also same. तो यहां पर दो वर्कर हैं हमारे ए एंड बी, उनकी वेज रेट भी सेम है, ठीक है। A is paid bonus according to Rowan और B is paid to Halsey, मतलब ए को, ए को मिलता है बोनस एज पर रोवन और बी को मिलता है bonus as per Halsey. The time allowed to make the product fifty hours, पचास घंटे में बन जाना चाहिए था। ए ने बना दिया तीस घंटे में, बी ने बना दिया चालीस घंटे में, तो इन्हें क्या मिलेगा, bonus. The factory overhead rate, underline करो, फैक्ट्री ओवरहेड रेट है per man hour, okay. And factory cost इतनी इतनी है। फैक्ट्री कॉस्ट मतलब क्या, फैक्ट्री कॉस्ट मतलब D M C, D L C and factory overhead. Chapter cost sheet तो पढ़ाई होगा आपने, तो याद करो कॉस्ट शीट का फॉर्मेट, वहां पर क्या क्या है, direct material cost, direct labour cost and factory overhead. तो ये मुझे क्वेश्चन में गिवन है। तो आइए इस क्वेश्चन का मैं आपको प्रॉपरली हिंट देता हूं। देखो मेरे पास दो वर्कर हैं, एक है वर्कर ए और एक है वर्कर बी। क्वेश्चन के अंदर मुझे क्या दे रखा है, फैक्ट्री कॉस्ट। ए का दे रखा है तीन चार नौ जीरो, तीन चार नौ जीरो, और बी का दे रखा है मुझे three six zero zero, three six zero zero, है ना। फैक्ट्री कॉस्ट बराबर क्या होता है, DMC, DLC and factory overhead, यही तो होता है। क्वेश्चन ने क्या बोला, यूजिंग सेम मटेरियल, मतलब दोनों में खर्चा सेम होगा। तो अगर मैं इसको एम मान लूं, बिकॉज मुझे गिवन नहीं है, तो ये भी कितना होगा, एम ही होगा। अच्छा, मुझे वेज रेट भी गिवन नहीं है, तो वेज रेट को मैं डब्ल्यू मान लेता हूं। क्या मान लेता हूं, डब्ल्यू। अब जरा बात करो, मिस्टर ए ने तीस घंटे में काम कर लिया, तो भाई तीस गुना डब्ल्यू, और बी ने चालीस घंटे में काम कर दिया, चालीस गुना डब्ल्यू, ये तो हो गई बेसिक वेज। अब मिलेगा बोनस। आओ बोनस की बात कर लेते हैं। इसने सेव करे बीस घंटे, टाइम था पचास घंटे, तीस घंटे में काम कर दिया, तो बीस घंटे सेव करे तो बीस घंटे गुना डब्ल्यू गुना फिफ्टी परसेंट, कितना आएगा ये, ये आ जाएगा भाई बीस, नहीं अच्छा ए को पे करते हैं as per Rowan not wholesale, as per Rowan पे करते हैं ए को, तो टाइम टेकन है मेरा तीस और अलाउड है मेरा पचास, तो ये कितना आ गया बीस गुना तीस बटा पचास, तो ये आ गया मेरा बारह डब्ल्यू।
अब बात करते हैं इसकी, इसने सेव करे दस घंटे, वेज रेट मुझे पता नहीं है, और ये फॉलो कर रहा है हॉल से, मतलब फिफ्टी परसेंट, तो कितना आ गया ये, ये आ गया मेरा फाइव डब्ल्यू। ठीक है, फैक्ट्री ओवरहेड कहता है पांच रुपए पर आवर, तो भाई तीस घंटे काम किया तो तीस गुना पांच डेढ़ सौ रुपए है ना, और इसने काम किया चालीस घंटे, हाँ चालीस घंटे, चालीस गुना पांच तो ये आ गया दो सौ रुपए। ऐड करो जरा कितना आ रहा है भाई, एम प्लस तीस डब्ल्यू प्लस बारह डब्ल्यू कितना आ गया, बयालीस डब्ल्यू प्लस आ गया डेढ़ सौ। ये बन गई मेरी equation number one. All right, फिर यहां पर एम प्लस पैंतालीस डब्ल्यू प्लस दो सौ इक्वल टू छत्तीस सौ, ये बन गई मेरी इक्वेशन नंबर टू। तो भाई साहब इक्वेशन नंबर वन मैंने बना दिया, इक्वेशन नंबर टू मैंने बना दिया, आंसर मैंने आपको इसमें दिया हुआ है। तो मैथमेटिकल इक्वेशन है, सिर्फ सॉल्व कर लो, एम की और डब्ल्यू की वैल्यू निकाल लो, आपका आंसर आपके सामने आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर सेवन यहां पर हो गया है मेरे हिसाब से। Question number seven good question है, मेन पार्ट था क्वेश्चन के अंदर इस इक्वेशन को बनाना। ठीक है जी, पूरा क्वेश्चन अगर सॉल्व करूंगा टाइम थोड़ा सा वेस्ट हो जाएगा आपका, because Revision कर रहे हो मतलब एग्जाम आने वाला है, और अगर एग्जाम आने वाला है मतलब समय कीमती है। तो इस क्वेश्चन का मेन पॉइंट मैंने आपके सामने सॉल्व कर दिया। अब आते हैं आगे क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ, यह सेल्फ प्रैक्टिस क्वेश्चन, बहुत इजी क्वेश्चन है, सेल्फ प्रैक्टिस क्वेश्चन है, आराम से कर लेंगे। इसके बाद बढ़ते हैं अगले कॉन्सेप्ट की ओर। आ जाओ भाई, अगला कॉन्सेप्ट कहता है components for wages, component of wages for costing purpose. ये वाली चीज ना मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूं अभी कॉन्सेप्ट के अंदर। सिंपल क्या बोल रहा है ये कि एम्प्लॉयर के व्यू पॉइंट से बताओ कितनी एम्प्लॉय कॉस्ट है। तो मैंने क्या बोला था भाई, एम्प्लॉय को कुछ भी पे कर रहा है एम्प्लॉयर, चाहे बोनस दे रहा है, चाहे पीएफ में कंट्रीब्यूट कर रहा है, चाहे एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस में कंट्रीब्यूट कर रहा है, जो भी खर्चा एम्प्लॉयर उठा रहा है एम्प्लॉय के लिए वो सारा का सारा उसके लिए कॉस्ट है, वो सारा का सारा उसके लिए कॉस्ट है। <coughs> तो हो क्या रहा है कि जो भी खर्चा एम्प्लॉय ने उठाया, मतलब निकाला टोटल एम्प्लॉय कॉस्ट, उस खर्चे को चार्ज करना है, है उस खर्चे को अब चार्ज करना है। तो जो भी एक्स्ट्रा पेमेंट करी है, जैसे उन्होंने पेमेंट करी है ईएसआई के लिए, पेमेंट करी है पीएफ के लिए, पेमेंट करी है बोनस के रूप में, पेमेंट करी है छुट्टी के लिए, बेसिकली पेड लीव्स होती है कंपनी के अंदर। क्या होती है? पेड लीव्स। ये क्या होती है जी?
साल में दस बारह पेड लीव्स होती है, मतलब आप भले छुट्टी पर हो बट आपको पेमेंट की जाएगी। तो सवाल ये होता है, सवाल ये होता है कि इस तरीके की जो पेमेंट हो रही है, इस तरीके की जो पेमेंट हो रही है उसे हम चार्ज कैसे करें खर्चे के रूप में। तो इसके दो अल्टरनेटिव है। एक तरीका तो यह है कि आप उसे मान लो ओवरहेड, जो कि मेरे हिसाब से, जो कि मेरे हिसाब से ज्यादा लॉजिकल नहीं है। स्टडी मैट में लिखा हुआ है कि इसको क्या मान लेंगे हम, ओवरहेड। और दूसरा क्या है कि हम निकालें इन्फ्लेटेड वेज रेट। क्या होती है इन्फ्लेटेड वेज रेट? अभी बताई थी मैंने आपको, बेसिकली एवरेज वेज रेट, और इसे हम ऐड करें एज लेबर कॉस्ट। तो मेरे समझ से alternative number B is absolutely logical, absolutely logical. तो कहने का मतलब यह है कि हम कॉस्टिंग पर्पज से, हम कॉस्ट पर यूनिट निकालने के पर्पज से, हम कॉस्ट पर यूनिट निकालने के पर्पज से एम्प्लॉय या एम्प्लॉय के बिहाफ पर दिए जाने वाले सभी खर्चों को ऐड करके निकालते हैं एवरेज वेज रेट, और उस एवरेज वेज रेट के बेस पर हम चार्ज करते हैं कॉस्ट, हम चार्ज करते हैं प्रोडक्ट में कॉस्ट पर यूनिट, हम चार्ज करते हैं cost per unit. Question number nine करवाता हूं आपको, बात समझ में आ जाएगी। क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें बोला गया निकालो wage rate per hour for costing purpose. कुल मिलाकर सिंपल सी बात है भाई, total employee cost divide by total effective hours. और टोटल इफेक्टिव आवर्स कैसे आएंगे? नॉर्मल लॉस माइनस कर दो, नॉर्मल आइडल टाइम माइनस कर दो, पेड लीव्स माइनस कर दो। चलो तो करते हैं इसको। A worker is paid ten thousand per month and dearness allowance of two thousand per month. अगर मुझे पूरे साल की कॉस्ट निकालनी क्या करूं? दस गुना बारह और दो गुना बारह, सिंपल सी बात है। तो ये रहा दस प्लस दो गुना बारह मतलब एक चवालीस, ठीक है। Worker contribution to provident fund is ten percent. देखो वर्कर कंट्रीब्यूशन, वर्कर क्या कर रहा है, अपने एक लाख चवालीस हजार का, अपने इस एक लाख चवालीस हजार का टेन परसेंट अपनी जेब से निकालकर अपने पीएफ में डाल रहा है। उससे मुझे क्या लेना देना, मैं कौन हूं इस टाइम पर, इंप्लॉयर। बट यहां पर क्या बोला, इंप्लॉयर ऑल्सो, अंडरलाइन करो word also, employer also contribute the same amount as employee. मतलब इंप्लॉयर ने क्या करा, उसने भी एक लाख चवालीस हजार का टेन परसेंट यानी चौदह हजार चार सौ रुपए अपनी जेब से निकाले और इंप्लॉय के खाते में जमा करवा दिए। तो मुझे बताओ ये चौदह हजार चार सौ रुपए जो इंप्लॉयर ने अपनी जेब से निकालकर इंप्लॉय के पीएफ में जमा कराए हैं, क्या इस इंप्लॉयर के लिए वो खर्चा है? आंसर is yes, खर्चा है, मेरी जेब से गए ना।
इसके बाद तो दो खर्चे वेरीफाई हो गए, एक चवालीस और चौदह चार सौ, ये क्या मेरा पीएफ कंट्रीब्यूशन। इसके बाद कहता है employ state insurance premium is 6.5% of wages, 6.5% of wages of which 1.75 is paid by employ. भाई एम्प्लॉय क्या पे कर रहा है उसे मुझे क्या फर्क पड़ता है, मेरी जेब से कितने जा रहे हैं, मेरी जेब से गए साढ़े छह, उस साढ़े छह में 1.75 हमने उससे ले लिए, तो नेट कितने गए, साढ़े छह माइनस 1.75, नेट गए मेरी जेब से 4.75% as an employer, as an employer. ध्यान देना मेरी बात पर, ये मैं निकाल रहा हूं कॉस्टिंग पर्पज के लिए, मतलब एम्प्लॉयर के व्यू पॉइंट से। यहां मुझे एम्प्लॉय से मतलब नहीं है, मुझे मतलब है employer, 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 employer. Okay, तो 4.75% मेरी जेब से गए एज एन एम्प्लॉयर, तो 4.75% ऑफ 1,44,000 कितना आ गया, 6840। तो ये आ गया मेरा contribution to employ state insurance premium. इसके बाद it is firm practice to pay 2 month wage as bonus. 2 महीने के बराबर क्या पे कर रहे हैं हम, बोनस। 2 महीने के बराबर क्या पे कर रहे हैं हम, बोनस। तो एक महीने की सैलरी कितनी है, 10 तो बेसिक है और 2 है डीए, तो कितनी होगी 12, तो 12 गुना 2 कितनी होगी 24। तो भाई पूरे साल में हम पे कर रहे हैं 1,89,240। किसको पे कर रहे हैं हम, एम्प्लॉय को पे कर रहे हैं हम। अब बात करते हैं अगले पैरा की। The number of working days in a year are 300 of 8 hours each. Out of these worker is entitled to 15 days leave. Underline करो, 15 दिन छुट्टी मारो पैसे मिलेंगे। वाह सर, क्या ऐसी पॉलिसी कंपनीज में होती है? हाँ, आजकल लगभग हर कंपनी के अंदर पेड लीव्स होती हैं, जिनको कुछ कंपनियां अर्न लीव्स कहती हैं। तो 300 दिन में से 15 दिन तो वो आने वाले नहीं है, तो वो आएंगे कितने दिन, वो आएंगे 285 दिन। तो नेट काम कितने करेंगे वो, 285 गुना 8। भाई 300 दिन में 15 दिन तो वो आएंगे ही नहीं ना, तो 300 माइनस 15, दो सौ पचासी, दो सौ पचासी गुना 8, यानी पूरे साल में वो काम करेंगे 2280 घंटे। और मुझे निकालनी है पर आवर रेट। तो ये रहा मेरा टोटल इंप्लॉय कॉस्ट और ये रहा मेरा टोटल इफेक्टिव आवर्स। तो भाई एक नवासी दो चालीस divide by two two four zero, two two eight zero, eighty three rupees आ गया मेरा वेज रेट पर आवर। आगे बात समझ में? सिंपल सी बात है, एम्प्लॉयर की जेब से जो भी जा रहा है उस सबको ऐड कर दो, डिवाइड बाई एम्प्लॉय कितने घंटे इफेक्टिवली काम कर रहा है उसे डिवाइड कर दो, सिंपल। एक बार फिर से बोलता हूं, एम्प्लॉयर की जेब से जा रहा है, चाहे एम्प्लॉय को जाए या एम्प्लॉय के बिहाफ पे किसी और को जाए, मेरी जेब से जा रहा है तो मेरा तो खर्चा है, तो टोटल एम्प्लॉय कॉस्ट आ जाएगी डिवाइड बाई एम्प्लॉय मेरे लिए कितने घंटे काम कर रहा है, बस आ जाएगा आपका वेज रेट पर आवर।
इसके बाद अगला concept holiday and leave wages. ये वाला कॉन्सेप्ट आपका ऑलरेडी मैंने यहां पे कवर कर लिया। यहां पर क्या होगा, इन्फ्लेट दी वेज रेट। तो ये चीज मैंने आपको ऑलरेडी यहां बता दी है। इस वाले क्वेश्चन में था ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट 15 डेज लीव, तो ये कॉन्सेप्ट ऑलरेडी कर लिया है। इसके बाद चलते हैं question number 10। Question number 10 self practice question है, बट इस क्वेश्चन के अंदर एक मेन पॉइंट है जो मैं आपको बता देना चाहता हूं, हालांकि बता भी चुका हूं फिर भी। पूरे साल में 300 दिन काम करने वाले दिन है और 20 days are availed of as holiday on full pay. इसका मतलब क्या है, 300 दिन तो हैं पूरे, बट 20 दिन छुट्टी मारो तब भी मिलेगी पेमेंट। तो काम तो 300 माइनस 20 और एक दिन में 8 घंटे इसके बराबर होगा। ये कैलकुलेशन टोटल इफेक्टिव आवर्स वाली ये कैलकुलेशन मेन कैलकुलेशन थी, 280 गुना 8 यानी 2240 घंटे की कैलकुलेशन ये थी मेरी इस वाले क्वेश्चन के अंदर मेन पॉइंट। बाकी सिंपल है, सारे खर्चे ऐड कर दो। बढ़ते हैं आगे, बढ़ते हैं आगे, चलिए इसके बाद बढ़ते हैं आगे। अगला कॉन्सेप्ट एफिशिएंसी रेटिंग प्रोसीजर। कौन वर्कर कितना एफिशिएंट है या इनएफिशिएंट है, इस बात का टैग लगाना। यह काम आप अपने ऊपर भी कर सकते हो, आप चेक कर सकते हो आप एज ए स्टूडेंट इफेक्टिव हो कि नहीं हो। मान लो मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया और मैंने बोला यह क्वेश्चन आपका 30 मिनट में हो जाना चाहिए। कितने मिनट में? 30 मिनट में। आपने वो क्वेश्चन 10 मिनट में कर दिया, बताओ आप इफेक्टिव हो या नहीं हो, आप एफिशिएंट हो या नहीं हो। जाहिर सी बात है आप एफिशिएंट हो। आपने 30 मिनट वाला क्वेश्चन 40 मिनट में किया, बताओ आप एफिशिएंट हो? Answer is no. यानी कि दिए गए समय से अगर ज्यादा लगाओगे तो एफिशिएंट नहीं हो, और अगर दिए गए समय से कम लगाओगे तो एफिशिएंट हो, तो एफिशिएंट हो। तो यहां पर एफिशिएंट हो और एफिशिएंट नहीं हो, यह बात तो निकाल पाना बड़ा आसान है। सवाल यह है आप कितने एफिशिएंट हो, कितने। तो इसको निकालने का फॉर्मूला है time taken, time allowed divide by time taken. जैसे मान लो मैंने आपको 30 मिनट दिए क्वेश्चन सॉल्व करने में और आपने 10 मिनट सॉल्व कर दिया, तो 30 बटा 10 गुना 100, इसका मतलब है आप 300% एफिशिएंट है। तो फॉर्मूला क्या है? Time allowed divide by time taken. मैंने तीन केस लिए, case 1, case 2, case 3। Time allowed कितना? 10 घंटे, 10 घंटे, 10 घंटे। मान लो ये मेरा एम्प्लॉय 1 है, ये मेरा एम्प्लॉय 2 है, ये मेरा एम्प्लॉय 3 है। एम्प्लॉय 1 ने 8 घंटे में काम कर दिया, एफिशिएंट है, हाँ जी है। एम्प्लॉय 2 ने 10 घंटे में काम कर दिया, हाँ जी एफिशिएंट है, दिए गए समय के अंदर काम कर दिया, 10 घंटे में करो 10 घंटे में कर दिया। और एम्प्लॉय नंबर 3 12 घंटे में काम किया, तो एफिशिएंट तो नहीं है। अब सवाल है कितना, how much. तो भाई टाइम अलाउड इसको कहता हूं ए और टाइम टेकन इसे कहता हूं बी, तो ये हो जाएगा ए बटा बी गुना 100।
तो दस बटा आठ गुना सौ, एक सौ पच्चीस परसेंट, यानी इंप्लॉय वन एक सौ पच्चीस परसेंट एफिशिएंट, एम्प्लॉय टू सौ परसेंट एफिशिएंट है और एम्प्लॉय थ्री सिर्फ एट्टी थ्री परसेंट एफिशिएंट है। तो यह है मेरा एम्प्लॉय रेटिंग प्रोसीजर। इसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन तो नहीं आता, बट कई बार क्या होता है, क्वेश्चन के अंदर आपको एफिशिएंसी दे देगा, आपको टाइम टेकन दे देगा और आपको टाइम अलाउड निकालना होगा किसी पर्पज के लिए। तो इसका इस्तेमाल रिवर्स तरीके से होता है। <coughs> इसका इस्तेमाल रिवर्स तरीके से होता है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। अगला कॉन्सेप्ट है labour turnover ratio. Labour turnover ratio, labour turnover का मतलब क्या होता है? लेबर टर्नओवर का मतलब होता है लेबर का बार बार कंपनी में आना और कंपनी को छोड़कर चले जाना। यानी जब एम्प्लॉय बार बार कंपनी में आता है, नया नया एम्प्लॉय कंपनी में आता है, तो कंपनी का ना बहुत खर्चा होता है उसके अंदर। क्योंकि किसी भी एम्प्लॉय को अपनी कंपनी में रखने पर ऐसा नहीं है कि आज आपने रखा और कल से वो काम करना चालू कर देगा। अभी पहले वो सीखेगा, क्योंकि वो नया है। आपकी कंपनी में क्या प्रोसीजर है, कौन सा मटेरियल कहाँ पे रखा रहता है, प्रोसेस कैसे करना है, ये सारी बातें वो धीरे धीरे सीखेगा। और इसको सीखने के बाद फिर वो करेगा एक्चुअल के अंदर प्रोडक्शन। और मजे की बात यह है कि पहले वो सीखेगा, सीखने के बाद जब वो काम करना चालू करेगा तो जाहिर सी बात है कि जब वो काम करना चालू करेगा तो पहली बार में सही काम तो नहीं करेगा, क्योंकि नया नया है वो अभी। तो जब पहली बार में नया काम सही नहीं करेगा तो काम में गलतियां होंगी, तो उस काम में गलती होगी तो कोई ना कोई बंदा चेक करेगा गलती क्यों हो रही है, क्या रीजन है, उसको फिर समझाएगा भाई तेरी ये गलती है, आगे ध्यान रखना इस बात का, तो फिर वो उसको ठीक करेगा। फिर ऐसे धीरे धीरे करके एक कंपनी उस एक एम्प्लॉय उस लेवल पर आता है कि वो ठीक से काम कर सके। देखो आज के जमाने में मेहनती और ईमानदार एम्प्लॉय बड़ी मुश्किल है, मतलब इंपॉसिबल सा लगता है, क्योंकि एम्प्लॉय बातें बहुत करता है। एम्प्लॉय आपको बहुत एश्योरेंस देगा कि सर जी मैं ऐसा हूं, सर जी मैं वैसा हूं, सर जी मतलब वो बहुत चापलूसी करेगा, बहुत सारे वादे करेगा, बट रिजल्ट नहीं आएगा, एक्चुअल में काम नहीं करेगा, उसका बिहेव कुछ और होगा, वो उसके शब्द कुछ और होंगे। कोई भी इंसान मुंह से क्या बोल रहा है ये डिफरेंट होगा और असली में वो कर क्या रहा है वो डिफरेंट होगा। लेकिन असली कौन सा है इसमें? जो वो बिहेव से कर रहा है वो असली है। मुंह से कोई कुछ भी बोल दे कि मैं तो बड़ा अच्छा हूं जी, मैं तो बड़ा दिल का साफ हूं जी, मैं तो बड़ा मेहनती हूं जी, नहीं, उसका तुम रिकॉर्ड देखो, क्या इसने पहले कभी किसी का दिल दुखाया, क्या इसने पहले कोई ऐसी बात करी जहां से महसूस हो कि बड़ा मेहनती है, तो उससे पता पड़ेगा वो एक्चुअली वैसा है या सिर्फ बातें कर रहा है। तो भाई कंपनी के अंदर क्या प्रॉब्लम होती है कि इंप्लॉइज अधिकतर ऐसे ही होते हैं जो सिर्फ बातें करते हैं। आपके इंटरव्यू में आएगा बड़ी बड़ी बातें करेगा, साहब मैं तो हार्ड वर्किंग हूं। आप पूछोगे भाई तेरी कमी क्या है, बोलेगा साहब बड़ा हार्ड वर्किंग हूं, ये कमी है तेरी। वो ऐसे बोलेगा, वो मतलब आपको इंप्रेस करने की पूरी कोशिश करेगा जी मैं तो बड़ा हार्ड वर्किंग हूँ और मैं तो बड़ा लेबोरियस हूँ, मैं वर्कहोलिक हूँ, ऐसे ऐसे वर्ड का इस्तेमाल करेगा।
तो मुंह से तो बहुत कुछ बोलेगा वो कि मुझे हाँ मुझे ये भी आता है, मुझे वो भी आता है, मुझे वो भी आता है, मुझे वो भी आता है, लेकिन जब वो एक्चुअल में काम करता है तो पता पड़ता है ये आता है कि नहीं आता है, ये पागल बना रहा था सिर्फ बैठा कर। तो ऐसे में होता क्या है कि कंपनी में जब किसी एम्प्लॉय को हायर करती है तो बड़ा खर्चा करती है कंपनी उसके ऊपर। भाई पहले तो ऐड देना पड़ेगा न्यूज़पेपर के अंदर या अलग अलग वेबसाइट्स के अंदर या अलग अलग ऐप्स के अंदर, फिर वहां से वो बंदे लोग अप्लाई करेंगे, जो कैंडिडेट अप्लाई करेगा, फिर हमारी कंपनी में जो पैनल बैठा है वो सिलेक्ट करेगा कि इसमें से कौन सा एम्प्लॉय है जो हमारी रिक्वायरमेंट को सूट करता है, फिर उनका इंटरव्यू अरेंज किया जाएगा, फिर वो लोग इंटरव्यू देने के लिए ऑफिस के अंदर आएंगे, फिर एक बंदा बैठा होगा या पूरी टीम बैठी होगी, उनका इंटरव्यू करेगा, पूरा दिन लगेगा उसके अंदर, तरह तरह के सवाल पूछे जाएंगे। ऐसा करने के बाद फिर एक बंदे को मान लो सिलेक्ट किया आपने, अब सिलेक्ट किया, अब उसे काम सिखाएंगे, आप काम सिखाएंगे, पता पड़ेगा यार वो सिर्फ बातें ही कर रहा था, उसे असली में काम आता है। अब उसे काम सिखाएंगे, अब वो काम करना चालू करेगा, है ना, अब वो काम करना चालू करेगा, और जब वो काम करना चालू करेगा तो गलतियां भी करेगा, क्योंकि नया नया है वो तो अभी। अब वो शुरू में गलतियां करेगा तो आप भी कुछ नहीं बोलोगे, यार ठीक है नया नया बंदा है, अभी काम सीख रहा है, चलो ठीक है, कोई गलती कर रहा है ठीक है, समझा लोगे आप अपने मन को। फिर क्या हुआ कि जब वो दो महीने बाद पूरा ट्रेंड हुआ, आपको लगा यार ये बंदा अब काम कर पा रहा है, ये बंदा अब उस लेवल पर आया है कि जो काम इसे दो वो ये करता है। तो हुआ क्या, दो महीने बाद वो उस लेवल पर आया और तीसरे महीने ने भाई साहब ने नौकरी छोड़ दी। तो ऐसे में क्या है, लेबर का बार बार आना और फिर चले जाना, और हमारी प्रॉब्लम क्या हो जाएगी, हम फिर नए बंदे को ढूंढते फिरेंगे। तो भाई साहब बार बार ये जो लेबर का आना और चले जाना होता है ना, इसके पीछे बहुत सारे रीजंस होते हैं, बट रीजन चाहे कुछ भी हो, कंपनी का नुकसान है हमेशा। क्यों? अगर कोई अच्छा इंप्लॉय चला गया तो वैसे नुकसान है, और कोई निकम्मा इंप्लॉय आया जिसने तीन चार छह महीने काम किया, एक्सपीरियंस लिया और चला गया, तो भी कंपनी का नुकसान है, क्योंकि कंपनी को ट्रेनिंग करने में खर्चा आता है। अगर दो महीने आप नए नए किसी कंपनी में ज्वाइन कर रहे हो, आपको दो महीने में जो सैलरी मिल रही है कंपनी के लिए सिर्फ और सिर्फ कॉस्ट है, क्योंकि अभी दो महीने आप सीख रहे हो। और मजे की बात देखो, आपको सिखाने के भी अगला पैसे दे रहा है, आपको सिखाने के भी अगला पैसे दे रहा है। वो बोल सकता है पहले काम सीख, काम करेगा तो पैसे दूंगा, सिखाने के पैसे नहीं दूंगा। बट ऐसा अभी तक तो इंडिया में होता नहीं है, लोगों को बात समझ में नहीं आती, लोगों को लगता है इंटरव्यू मैंने अच्छे से परफॉर्म कर दिया, काम हो गया, नौकरी मिल गई, बस मिठाइयां बांट दूं, लेकिन ऐसा नहीं होता। तो ये कॉन्सेप्ट उसी के ऊपर है, लेबर टर्नओवर रेट। तो कंपनी करती क्या है, हर साल में निकालती है लेबर टर्नओवर रेट। हर साल में निकाल सकती है, छह महीने में निकाल सकती है, क्वार्टर में निकाल सकती है, हर महीने निकाल सकती है, चाहे तो वीकली निकाल सकती है। नॉर्मली कंपनी निकालती है क्वार्टरली नॉर्मली, बाकी कंपनी की इच्छा है। उसमें क्या होता है, कंपनी चेक करती है लेबर टर्नओवर रेट क्या है, मतलब मेरे यहां पर लेबर का आना जाना कितना परसेंट है। तो मान लो लेबर टर्नओवर रेट है एग्जांपल के लिए किसी कंपनी में दो परसेंट, मान लो पूरे साल की लेबर टर्नओवर रेट है दो परसेंट। इसका मतलब क्या है कि सौ इंप्लॉय अगर कंपनी के पास है तो दो इंप्लॉय नए हैं, ये मान के चलो, या सौ इंप्लॉय कंपनी के पास है तो दो लोग ऑन एवरेज छोड़ के चले जाते हैं। तो कुल मिलाकर अट्ठानवे परसेंट इंप्लॉय हमारे पहले वाले हैं, एक्सपीरियंस्ड है। तो कंपनी के लिए बहुत अच्छी बात है ये कि भाई सौ में से अट्ठानवे इंप्लॉय तो हमारे हैं, दो का आना जाना लगा रहता है। ठीक है, मान लो किसी कंपनी के अंदर ये लेबर टर्नओवर रेट है मान लो अस्सी परसेंट, तो ये तो बड़ी खतरनाक बात है। हर साल अगर कंपनी के पास सौ इंप्लॉय है तो भाई बीस इंप्लॉय है जो मेरे पक्के हैं, अस्सी तो आने जाना लगा रहता है। तो कुल मिलाकर कंपनी क्या चाहेगी, इनका लेबर टर्नओवर रेट कम हो या ज्यादा हो, हर कंपनी चाहती है उसका लेबर टर्नओवर रेट कम हो। कोई भी कंपनी किसी इंप्लॉय को निकालने से पहले सौ बार सोचती है, बट इंप्लॉय इतना मूर्ख होता है कई बार वो चंद पैसों की बढ़ोतरी को देखकर या फिर इस बात की मेंटेलिटी को देखकर कि यार पांच साल से इसी कंपनी में काम कर रहा हूं, जॉब छोड़ देता है। और जॉब छोड़ने के बाद उसे अकल आती है कि भाई जिस कंपनी में तूने अब जॉब पकड़ी है उस कंपनी में तो काम ही समझ नहीं आ रहा, और उस कंपनी का तो नियम ही अलग है, वो कंपनी बहुत दूर है, उस कंपनी में ज्यादा टाइम काम करना पड़ता है, ओवर टाइम के कोई पैसे नहीं मिलते। फिर एम्प्लॉय को लगता है कि मैंने गलत दाव खेल दिया, मगर प्रॉब्लम है दाव तो खेल दिया आप। अगर कोई एम्प्लॉय आपकी कंपनी के अंदर आपकी कंपनी को छोड़ के चला जाता है ना और दोबारा लौट के आता है, और बिना बोले छोड़ के अगर गया हो और दोबारा लौट के आया तो घुमा के लात मारो उसके पिछवाड़े पर। ऐसे एम्प्लॉय किसी कंपनी को नहीं चाहिए जो धोखा दे। प्रॉपरली नोटिस देके जा रहा है, साहब मैं एक महीने का नोटिस दे रहा हूँ, मैं फलाने कंपनी ज्वाइन कर रहा हूँ, साहब मुझे वहाँ पे ये सैलरी मिल गई, आपके यहाँ पे ये सैलरी मिल रही है, हाँ सर मेरी सैलरी थोड़ी सी कम है, मेरे खर्चे थोड़े से बढ़ गए। एम्प्लॉयर को भी समझ में आ गया कि हाँ यार बंदा सही कह रहा है, भाई सैलरी बढ़ गई है तो भी जाएगा अगला। इस रिलेशन में अच्छे रहेंगे। फ्यूचर में अगर आप लौट के आना चाहोगे आपको आराम से इज्जत वो रखेगा आपके साथ, आपको रखेगा दोबारा से कंपनी में। लेकिन अगर धोखा देके भागे तो भाई साहब घुमा के लात मार देना। तो ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट लेबर टर्नओवर रेट के ऊपर ही है। तो आइए बात करते हैं लेबर किस किस तरीके से हमारी कंपनी में आती है और किस किस तरह से हमारी कंपनी जाती है, उससे कुछ पॉइंट्स है। सबसे पहला पॉइंट तो आपका है, पुराने वर्कर को अगर बेटर अपॉर्चुनिटी मिले मार्केट में तो वो चला जाता है। मतलब पुराना वर्कर छोड़कर छोड़कर गया, इसके दो तीन कारण हो सकते हैं। एक कारण तो रेजिग्नेशन, मार्केट में बेटर जॉब मिल गई। दूसरा होता है रिटायरमेंट, उसकी उम्र साठ साल हो गई है, और इसको बोलते हैं टेक्निकली लेफ्ट। इसको टेक्निकली क्या बोलते हैं, लेफ्ट, छोड़कर चला गया। कारण चाहे कोई भी हो, वो खुद गया या रिटायरमेंट हो गई। एक और है, कुछ वर्कर्स आर फायर्ड, अच्छा काम नहीं कर रहे थे, कंपनी लात मार दी, इसको बोलते हैं रिट्रेंचमेंट और डिस्चार्ज। तो इंप्लॉय कैसे भी जाए, चाहे तो कंपनी ने लात मार के भगाया हो, चाहे वो खुद लात उठा के गया हो, दोनों ही केस को टेक्निकल शब्दों में कहते हैं सेपरेशन। क्या कहते हैं? सेपरेशन, सेपरेट हो जाना कंपनी से। ओके, अब वर्ड कोई भी हो, रेजिग्नेशन हो, रिटायरमेंट हो, लेफ्ट हो, रिट्रेंचमेंट हो, डिस्चार्ज हो, ठीक है जी। फिर इसके बाद पॉइंट नंबर तीन, अब कंपनी से एम्प्लॉय चला गया, अब चाहे तो हमें लात मार के भगाया और चाहे तो खुद चला गया लात उठा के, ऐसे में क्या करना पड़ेगा, हमें उस एम्प्लॉय के बदले नए एम्प्लॉय को रखना पड़ेगा। तो इसे बोलते हैं टेक्निकल शब्दों में रिप्लेसमेंट। ध्यान देना, एम्प्लॉय गया है उसकी जगह नए बंदे को रखा है, इसको बोलते हैं रिप्लेसमेंट। लेकिन अगर मेरा काम बढ़ गया है, मेरे नंबर ऑफ ऑर्डर बढ़ गए हैं, मेरा प्रोडक्शन लेवल बढ़ गया है, तो उस केस में मैं एडिशनल इंप्लॉइज को हायर कर रहा हूं, एडिशनल इंप्लॉइज को रख रहा हूं, तो उसे टेक्निकल शब्दों में कहते हैं फ्रेश रिक्रूटमेंट। तो ये टेक्निकल शब्द आपको याद रखना है। अगर कोई वर्कर गया, उसके बदले नया वर्कर आया, उसे बोलेंगे रिप्लेसमेंट। लेकिन मेरा काम बढ़ गया, मेरा प्रोडक्शन बढ़ गया, मेरी सेल्स बढ़ गई, इसके बदले हमने नए, इसके लिए हमने नए लोगों को अपनी कंपनी में रखा, इसको बोलते हैं फ्रेश रिक्रूटमेंट। क्या बोलते हैं इसको? फ्रेश रिक्रूटमेंट। ठीक है। अब लेबर टर्नओवर रेट निकालने के अलग अलग मेथड है। पहला मेथड है labour turnover rate under separation method, मतलब जो लोग हमारी कंपनी को छोड़कर गए हैं, जरा बताओ वो कितने परसेंट है। इसको निकालने का फॉर्मूला क्या है कि number of separations divide by average number of workers गुना सौ।
अच्छा, एवरेज नंबर ऑफ वर्कर कैसे निकालेंगे? तो सिंपल सी बात है, हर जगह हम एवरेज कैसे निकालते हैं, opening plus closing divide by two, यहां पर ही वही करेंगे भाई, workers at the beginning plus workers at the end divide by two. अगर क्वार्टरली रेट निकाल रहे हो तो workers at the beginning of quarter plus workers at the end of quarter divide by two. अगर ईयरली निकाल रहे हो तो workers at the beginning of the year plus workers at the end of the year divide by two. तो भाई आप वीकली निकाल रहे हो, क्वार्टरली निकाल रहे हो, ईयरली निकाल रहे हो, तो जो भी निकाल रहे हो, जिस भी पीरियड का निकाल रहे हो, उसके शुरू में कितने एम्प्लॉय थे, आखिरी में कितने एम्प्लॉय हैं, डिवाइड बाई टू, ये हो जाएगा मेरा एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स। अच्छा, सेपरेशन का मतलब क्या है? सेपरेशन का मतलब है रेजिग्नेशन, रिटायरमेंट, लेफ्ट, रिट्रेंचमेंट और डिस्चार्ज। वर्कर हमें छोड़कर गया, चाहे रीजन कोई भी हो, भाई जाने वाले को कोई रोक पाया आज तक? जिसको जाना है वो तो जाएगा, हम उसे रोक नहीं पाएंगे। हम चाहे कुछ कह ले उसको, उसका टाइम आ गया, उसने जाना है। वैसे कंपनी के अंदर होता है, कुछ इंप्लॉय खुद छोड़कर चले जाते हैं, या तो उनका वक्त आ गया है रिटायरमेंट, या उनको कोई अपॉर्चुनिटी मिल गई है, और कुछ इंप्लॉइज को हम घुमा के लात मार के बाहर निकालते हैं क्योंकि वो काम नहीं कर रहा, उसे बोलते हैं रिट्रेंचमेंट और डिस्चार्ज। इन पांचों को, छह को ऐड कर दो, इसको बोलते हैं सेपरेशन। सेपरेट हो जाना, वर्ड सेपरेट अपने आप में एक नॉर्मल वर्ड है, बोलते हैं ना डिवोर्स लिया सेपरेट हो गए, सुना होगा आजकल आपने डिवोर्स काफी बढ़ रहा है, डिवोर्स रेट बढ़ रहा है ना, यहाँ पर लेबर टर्नओवर रेट की बात कर रहे हैं और डिवोर्स रेट समझ रहे हो, सेपरेट, तो इसे बोलते हैं labour turnover rate under separation method. इसके बाद आता है labour turnover rate under replacement method. Simple सी बात है, सेपरेशन में क्या था, separation divide by average number of worker, और यहां पर क्या होगा, number of replacement divide by average number of worker. अच्छा, रिप्लेसमेंट मतलब क्या भाई, जो छोड़कर गया है, भाई जो छोड़कर गया है उसके उसके बदले हमने नए बंदे को रखा, इसे बोलते हैं रिप्लेसमेंट। तो new workers are recruited due to, to fill in vacancy due to resignation और रिटायरमेंट। आपको छोड़कर चली गई है, डिवोर्स लेकर चली गई है, उसके बदले नई से शादी करना कहलाएगा रिप्लेसमेंट। समझाने के लिए एग्जाम्पल ले रहा हूं, इसे कहीं और कोरिलेट मत करना ताकि आपको याद रह जाए। बस मेरा पर्पस है आपको एग्जाम पास करवाना, ठीक है। तो रिप्लेसमेंट के अंदर क्या आएगा, <coughs> जो गया, जो गया उसके बदले नए को हम लेकर आए, उसे बोलते हैं रिप्लेसमेंट। ध्यान देना, रिप्लेसमेंट के अंदर ना फ्रेश रिक्रूटमेंट नहीं आएगा। फ्रेश मतलब काम बढ़ गया है, प्रोडक्शन बढ़ गया है और हमने नए इंप्लॉइज को हायर किया, उसे बोलते हैं हम फ्रेश रिक्रूट, फ्रेश, रिक्रूटमेंट। अब आते हैं मेथड नंबर तीन, labour turnover under accession method. ध्यान देना, रिप्लेसमेंट का मतलब क्या था, जो छोड़कर गया उसके बदले कितने आए। एक्सेशन का मतलब है कितने आए, इससे मतलब नहीं है छोड़कर गया उसके बदले कितने आए या नए कितने आए। तो भाई छोड़ के गया उसके बदले कितने आए और नए कितने आए, हमारा काम बढ़ने के दोनों को ऐड कर दो, इसे टेक्निकल शब्दों में बोलते हैं एक्सेशन। तो number of accession divide by average number of workers गुना सौ। एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स मतलब opening plus closing divide by two. तो ये था मेरा एक्सेशन मेथड। इसके बाद है चौथा method, labour turnover rate under flux method. अच्छा, फ्लक्स मेथड को ना याद करने के लिए शॉर्ट में बता दूं आपको, फुल ऑफ फुल मेथड। ये ट्रिक है जो मैं रेगुलर क्लास में देता हूं। फुल मेथड, फुल मतलब सब कुछ जोड़ दो इसके अंदर, इसमें सेपरेशन भी जोड़ दो, इसमें रिप्लेसमेंट भी जोड़ दो, इसमें फ्रेश रिक्रूटमेंट भी जोड़ दो, डिवाइड बाई कर दो एवरेज नंबर ऑफ वर्कर। तो वही मैंने यहां पे करा है, सेपरेशन प्लस एक्सेशन। और एक्सेशन मतलब क्या होता है, रिप्लेसमेंट प्लस फ्रेश रिक्रूटमेंट, यानी कि separation plus replacement plus fresh recruitment divide by average number of workers गुना सौ।
Average number of workers गुना सौ। तो यह है मेरा labour turnover rate under flux method. इसके बाद बढ़ते हैं आगे। देखो ये सारी बातें मैंने यहां पे लिख रखी है। एक्सेशन मतलब क्या? एक्सेशन मतलब क्या? रिप्लेसमेंट प्लस फ्रेश रिक्रूटमेंट। और एक्सेशन को हम ये भी कहते हैं वर्कर्स रिक्रूटेड एंड ज्वाइंड। फिर सेपरेशन को हम डिनोट करते हैं एस से, इसे बोलते हैं वर्कर्स लेफ्ट एंड डिस्चार्ज। अब जरा ध्यान देना, कई बार क्वेश्चन बोलेगा निकालो equivalent annual, annual labour turnover rate. शब्द अंडरलाइन करो, एनुअल, एनुअल पूरे साल का रेट बताओ। अच्छा मान लो किसी कंपनी ने निकाला labour turnover rate under flux method यानी फुल मेथड, और मान लो निकाला, अ, पांच परसेंट फॉर ए क्वार्टर, ठीक है। कंपनी बोल रही है भैया क्वार्टर तो ठीक है, आप मुझे बताओ एनुअल कितना। तो सिंपल सी बात है, एक साल में कितने क्वार्टर होते हैं? चार, तो मल्टीप्लाइड बाय चार, तो ये हो जाएगा बीस परसेंट। यही होता है मेरा इक्विवेलेंट लेबर टर्नओवर रेट। तो ये रहा इक्विवेलेंट लेबर टर्नओवर रेट को निकालने का फॉर्मूला। सिंपल सी बात है, जितने सिंपल एक एग्जांपल और लेता हूं मैं। मान लो लेबर टर्नओवर रेट है आपका दो परसेंट पर मंथ, दो परसेंट पर मंथ। अच्छा क्वेश्चन ने बोला बताओ एनुअल, तो साल में कितने महीने? बारह, तो बारह से मल्टीप्लाई कर दो यानी कि चौबीस परसेंट। तो ये मतलब है इक्विवेलेंट लेबर टर्नओवर रेट का। आगे बात समझ में? चलिए इसके बाद बढ़ते हैं आगे, इसके बाद बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह कहता है the accountant of Y limited. Question को पढ़ो एक मिनट जरा, क्वेश्चन को पढ़ो। इस बात की कसम खाना, एक बार में एक सिटिंग में एक चैप्टर रिवाइज करना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, the accountant of Y limited has computed employee turnover rate for the quarter ended thirty first March two thousand one. देखो मजे की बात क्या है, इस क्वेश्चन में क्या है, आपको लेबर टर्नओवर रेट दे रखा है। इसको मैं बोलता हूं रिवर्स क्वेश्चन। क्या बोलता हूं मैं इसको? Reverse type question. इसमें होता क्या है, अभी हमने क्या सीखा, डेटा से निकालेंगे टर्नओवर रेट, डेटा से क्या निकालेंगे? Turnover rate. बट यहां पे क्या होता है, यहां पे उल्टा होता है, हमें टर्नओवर रेट दी होती है और हमें डेटा निकालना होता है। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आने की इंपॉर्टेंस ज्यादा है, फ्रीक्वेंसी ज्यादा है। तो भाई labour turnover rate for the quarter, underline करो शब्द क्वार्टर, कितना है? टेन परसेंट, फाइव परसेंट और three percent under flux replacement and separation method. यानी कि क्वेश्चन ने मुझे क्या दिया, लेबर टर्नओवर रेट दिया है मुझे अंडर, अ, पहला है फ्लक्स मेथड, फिर उसके बाद है रिप्लेसमेंट मेथड, फिर उसके बाद है सेपरेशन मेथड। तो भाई फ्लक्स मेथड में है टेन परसेंट, फिर उसके बाद पांच परसेंट है रिप्लेसमेंट के अंदर, उसके बाद तीन परसेंट है सेपरेशन के अंदर। ये मुझे दे रखा है क्वार्टरली रेट। फिर क्वेश्चन बोलता है if the number of replace, if the number of workers replaced during the quarter is thirty. तो ध्यान देना, इसका फॉर्मूला क्या होता है? Separation divide by average number of worker गुना सौ। इसका फॉर्मूला क्या होता है? Replacement divide by average number of worker गुना सौ। इसका फॉर्मूला क्या होगा? Separation plus replacement plus fresh recruitment divide by average number of worker गुना सौ। ओके, क्वेश्चन ने मुझे क्या बोला है? If the number of workers replaced है थर्टी, यानी क्वेश्चन ने मुझे ये दे रखा है थर्टी, तो क्या मैं यहां पर एवरेज नंबर ऑफ वर्कर निकाल सकता हूं? तो भाई थर्टी डिवाइड बाई फाइव परसेंट कितना आ गया? छह सौ। तो ये आ गया मेरा एवरेज नंबर ऑफ वर्कर। फिर क्वेश्चन ने क्या बोला? Find out the number of workers for the quarter recruited and joined, यानी कि मुझे यहां पे क्या निकालना है? यहां मुझे निकालना है एक्सेशन। एक्सेशन मतलब, एक्सेशन मतलब रिप्लेसमेंट प्लस फ्रेश रिक्रूटमेंट। फिर निकालना मुझे लेफ्ट एंड डिस्चार्ज, यानी कि मुझे निकालना है यहां पर सेपरेशन। फिर इसके बाद निकालना है employee equivalent, sorry equivalent employed labour turnover rate. देखो ये तो बड़ा आसान है भाई, दस गिवन है, पांच गिवन है, तीन गिवन है, क्वार्टरली है, मुझे निकालना है ईयरली, तो दस गुना चार, पांच गुना चार और तीन गुना चार। तो भाई आंसर नंबर तीन निकालना तो है बड़ा आसान। ये देखो दस गुना चार, पांच गुना चार और तीन गुना चार, तो ये आ गया मेरा इक्विवेलेंट। तो मैंने ये तो निकाल लिया जी। आइए अब निकालता हूं। सबसे पहले मुझे क्या निकालने के लिए बोला है? मुझे निकालना है सेपरेशन। अब जरा ध्यान देना, मैंने 600 निकाल लिया एवरेज नंबर ऑफ वर्कर, तो यहां पे लगा दो 600 और सॉल्व कर दो, तो सेपरेशन मेरा कितना आ गया? 600 गुना तीन परसेंट, यानी ये आ गया मेरा 18। ठीक है, अच्छा अब देखो यहां पर सेपरेशन आ गया मेरा 18, replacement plus fresh recruitment technically क्या बोलते हैं? Accession divide by average number of worker है मेरे 600, इसको सॉल्व कर दो तो आ जाएगा मेरा एक्सेशन। तो कितना आ गया मेरा एक्सेशन? तो भाई 600 का 10% माइनस अठारह, तो ये आ गया मेरा 42। तो लो जी, इतने सिंपल तरीके से आपका ये पूरे का पूरा क्वेश्चन यहां पर हो गया है सॉल्व। तो क्वेश्चन नंबर था ये 11। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आने की चांसेस ज्यादा होते हैं, प्रायोरिटी ज्यादा होती है, बिकॉज यहां पर रिवर्स करना पड़ता है हमें फॉर्मूले को। आप चाहें तो नोट कर सकते हैं इसको, क्लास को, वीडियो को पॉज करके। चलिए बढ़े आगे, चलिए इसके बाद चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 12। भाई साहब क्वेश्चन नंबर 12 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। Sir ऐसा क्यों? पहला जवाब, इस क्वेश्चन के आंसर में ICAI ने चेंज किया है। मतलब क्वेश्चन पहले भी था, सेम क्वेश्चन था, उस समय ICAI का आंसर डिफरेंट था, बट क्वेश्चन अभी भी वही है, as it is question same है, बट आंसर में चेंज किया है। इसका मतलब है कोई ना कोई बारीक बात इंस्टीट्यूट ने ऑब्जर्व किया इस क्वेश्चन के आंसर में, जो कि पहले गलती थी, इन्होंने अब ठीक कर दिया। तो जब भी किसी का आंसर मॉडिफाई होता है तो इसे मैं बोलता हूं अमेंडमेंट कॉस्टिंग के अंदर, बिकॉज अगर आपने पुराना वाला आंसर एग्जाम में छेप दिया नंबर नहीं मिलेंगे। तो क्योंकि इसका आंसर में चेंज हुआ है, इसीलिए this question number 12 is very very important. This question number 12 is very very important. तो एग्जाम के व्यू पॉइंट से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन को। कहता है, सबसे पहले पढ़ते हैं क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट। कहता है find out the profit foregone foregone last year on account of employee turnover. क्या मतलब होता है इसका, पहले ये बताओ। Profit foregone last year on account of employee turnover, भाई एम्प्लॉय के आने से जाने से हमारा कितना प्रॉफिट चला गया, क्या मतलब है इसका? इसका सिंपल मतलब यह है, एम्प्लॉय के आने से और जाने से हमारा कितना नुकसान हो गया, हमारा कितना नुकसान हो गया वो निकालो। अच्छा, अब पढ़ते हैं जी क्वेश्चन को। The management of B R limited is worried about their increasing employee turnover in the factory. सही बात है, टेंशन तो होगी। And before analysing the causes and taking remedial steps, it wants to have an idea of profit foregone as a result of employee turnover in the last year. ठीक बात है, क्या जानना चाहता है, पिछले साल मुझे कितना नुकसान हुआ, इससे क्या फायदा होगा? भाई अगर हमें कारण पता लग जाए कि हमारा एम्प्लॉय छोड़ के जा क्यों रहा है, ऐसा नहीं कि हर बार एम्प्लॉय की ही गलती होती है, कई बार एम्प्लॉयर की भी गलती होती है। कैसे? मान लो मैनेजर बहुत टाइट रख दिया कंपनी के अंदर, सबको डांटता रहता है, कंपनी के एम्प्लॉयज का मोराल खत्म कर दिया उसने, कंपनी के एम्प्लॉयज का मोटिवेशन उसने खत्म कर दिया, इन्वायरमेंट बहुत प्रेशराइज वाला बना दिया, तो ऐसे में क्या होगा, एम्प्लॉय छोड़ के भागेगा। तो हमें रीजन ढूंढना पड़ेगा, हमें लॉस का अमाउंट ढूंढना पड़ेगा कि क्यों, किसकी वजह से एम्प्लॉय छोड़ के जा रहा है। अगर एम्प्लॉय की गलती है तो कोई टेंशन नहीं, लेकिन अगर एम्प्लॉयर के एंड पे कोई गलती हो रही है तो ठीक करनी पड़ेगी। मान लो मेरी कंपनी के अंदर एम्प्लॉय, भाई हमारा ऑफिस है, उसमें 100 एम्प्लॉय काम कर रहे हैं, 50,000 स्क्वायर फीट में हमारा ऑफिस है। अब मैंने 100 एम्प्लॉय को क्या करा, ये एक ऑफिस बना के दिया 50,000 स्क्वायर फीट का, मल्टी स्टोरी वाला, और मैंने क्या करा भैया, एसी नहीं लगवाए, मैंने एसी लगवाए नहीं, सपोज करो एसी लगवाए नहीं। अब क्या होगा भाई, गर्मी का टाइम आएगा, मई जून आएगा, तो मई जून में क्या होगा, एम्प्लॉय की हालत खराब। और मजे की बात है, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से अब तो गर्मी ज्यादा टाइम रहती है और सर्दी 2-3 महीने रहती है बस, तो पूरे साल ऑन एन एवरेज गर्मी ही रहती है। अगर मैं एसी नहीं लगवाऊं तो यहां पर क्या होगा, इन्वायरमेंट खराब, एम्प्लॉय की हेल्थ खराब हो सकती है। इससे क्या होगा, एम्प्लॉय यार सोचेगा कि यार इस कंपनी में इन्वायरमेंट खराब हो रहा है, बैठने की टेंशन रहती है, जब भी ऑफिस में आता हूं खुजली चालू हो जाती है। तो क्या हुआ, इससे एम्प्लॉय भागेगा, कोई और कंपनी ढूंढेगा। तो मेरा क्या हो रहा है, एम्प्लॉय टर्नओवर। अब एम्प्लॉय चला गया, अब नया एम्प्लॉय लेके आना है मुझे, उसको ट्रेनिंग देनी है, सिखाना है, समझाना है, इंटरव्यू लेना है, खर्चा ही खर्चा। तो सही इन्वायरमेंट होना चाहिए कंपनी के अंदर। Last year sales amounted to rupees eighty three lakh three thousand three hundred and PV ratio was twenty percent. आओ जरा, आपको सेल दे रखी है, आपको पीवी रेशियो दे रखा है, तो मैं अगर आपसे बोलूं कि निकालो कंट्रीब्यूशन, निकाल सकते हो क्या? एक चैप्टर है मार्जिनल कॉस्टिंग, आपने पढ़ा होगा, वहां पे आपको पता है सेल्स गुना पीवी रेशियो कर दें तो क्या आ जाता है, कंट्रीब्यूशन। तो तिरासी लाख तीन हजार तीन सौ तिरासी लाख, तीन हजार तीन सौ गुना ट्वेंटी परसेंट कर दूं तो ये आ गया मेरा सोलह साठ छह सौ साठ। ओके, तो पिछले साल कंपनी ने इतना कंट्रीब्यूशन कमाया, ठीक है। The total number of actual hours worked, underline करो शब्द worked, was by direct by direct employee force was 4.45 lakhs. तो मेरा एक्चुअल आवर्स वर्कड कितना है? चार लाख पैंतालीस हजार, ठीक है। As a result of delay in the personnel department in filling the vacancies due to employee turnover, एक lakh potential, uh, productive hours were lost. ध्यान देना, यहां पे लिख रहा हूं मैं लॉस्ट आवर्स। तो भाई साहब एक लाख घंटे हमारे बेकार हो गए क्योंकि टाइम पर एम्प्लॉय हम हायर नहीं कर पाए, मार्केट में अच्छा एम्प्लॉय मिला ही नहीं। तो एक लाख घंटे अगर वो होता तो प्रोडक्शन करता, प्रोडक्शन करता तो हम बेचते, बेचते तो हम कंट्रीब्यूशन कमाते, अभी नहीं कमा पाए, क्या हो जाएगा हमारा लॉस। फिर कहता है क्वेश्चन आगे, the actual direct labour direct employee hours included thirty thousand. इसने बोला कि जो ऊपर चार लाख पैंतालीस हजार मैंने आपको दिए हैं इसमें थर्टी थाउजेंड इंक्लूडेड है hours attributable to training new recruits, out of which half of the hours were unproductive. ओ, पंद्रह हजार घंटों को तो प्रोडक्शन हुआ ही नहीं है भाई, तीस हजार का फिफ्टी परसेंट, तो इसका मतलब क्या हुआ, तीस हजार का फिफ्टी परसेंट कितना होगा, पंद्रह हजार, तो पंद्रह यहां से माइनस करने पड़ेंगे। एक्चुअली में काम हुआ ही कितने घंटे है, चार लाख तीस हजार घंटे। ओके, और यहां पर पंद्रह ऐड करने पड़ेंगे बिकॉज भाई जो घंटे काम नहीं हुआ तो वही तो मेरे हैं आवर्स लॉस्ट, तो ये कितना हो गया मेरा एक लाख पंद्रह हजार घंटे। तो मैं अगर आपसे पूछूं कि जरा ये बताओ कि आवर्स लॉस्ट की वजह से हमने कितना कंट्रीब्यूशन लॉस्ट कर दिया, क्या निकाल पाना पॉसिबल है? तो देखो हमने कमाया सोलह लाख साठ हजार छह सौ साठ का कंट्रीब्यूशन और काम किया चार लाख तीस हजार घंटे, तो इससे क्या आ जाएगा, एक घंटे पे हम कितना कमाते हैं, अच्छा मल्टीप्लाई कर दो एक लाख पंद्रह हजार घंटे से, तो आ जाएगा एक लाख पंद्रह हजार घंटों पे हमने कितना खो दिया, तो यह आ गया चार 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 एक तीन जीरो। यही वो पॉइंट है, यही वो कैलकुलेशन है जो ICAI ने अपने आंसर में चेंज की है। चेंज क्या किया है वो बताता हूं आपको। ICAI पहले यहां पर पंद्रह हजार आवर्स ऐड नहीं करता था, पहले वो लेबर आवर्स लॉस्ट आवर्स सिर्फ एक लाख घंटे ही मानता था, जो कि लॉजिकली करेक्ट नहीं था, बिकॉज भाई जब तीस हजार घंटों में आधे घंटे यानी मतलब फिफ्टी परसेंट टाइम प्रोडक्टिव ही नहीं तो क्या है मेरा वो आवर्स लॉस्ट है। तो ICAI पहले यहां पर पंद्रह घंटे ऐड नहीं करता था, बट उनको बाद में रियलाइज हुआ कि यस इट इज रॉन्ग, तो उन्होंने आंसर में मॉडिफिकेशन किया। तो इस पॉइंट की वजह से ही आंसर में चेंज आया। तो इसीलिए एग्जाम में क्या हो जाता है ये इंपॉर्टेंट। एक बार इसको आप समझ लो जो मैंने लिखा है यहां पर।
ठीक है, बहुत मेन क्वेश्चन है। एक एक शब्द को कॉस्टिंग में डीपली पढ़ना चाहिए, बिकॉज एक एक शब्द से पूरे का पूरा आंसर बदल जाता है। इसका मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। मान लो मैंने कहा डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट है सौ रुपए, मैंने कहा डायरेक्ट लेबर कॉस्ट है दो सौ रुपए, मैंने कहा, मैंने कहा डायरेक्ट कॉस्ट है तीन सौ रुपए, और मैंने पूछा बताओ भाई प्राइम कॉस्ट कितनी, बताओ जरा सोच के बताना। एक एक शब्द को ध्यान से पढ़ना। डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट सौ रुपए है, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट दो सौ रुपए है एंड डायरेक्ट कॉस्ट तीन सौ रुपए है। अगर आपके मन में आ रहा है कि सौ प्लस दो सौ प्लस तीन सौ कर दूं तो आप गलत है। अरे भाई साहब डायरेक्ट कॉस्ट तो आपको डायरेक्टली गिवन है, तो आपका आंसर तीन सौ रुपए है। क्या समझे? यही है आपकी डायरेक्ट कॉस्ट और इसी को हम प्राइम कॉस्ट भी कहते हैं। अच्छा, इस ये नोट करना चाहो तो नोट कर लो, चलो नोट कर लेना आप। एक और एग्जांपल लेता हूं मैं। मैंने कहा डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट सौ रुपए, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट दो सौ रुपए, डायरेक्ट एक्सपेंस तीन सौ रुपए, और मैंने कहा निकालो प्राइम कॉस्ट, बताओ आंसर। अगर आपके मन में आ रहा है तीन सौ इज दी आंसर तो अब आप गलत हो। ये एक्सपेंस है, पहले यहां वर्ड था कॉस्ट, देखा सिर्फ एक शब्द में डिफरेंस हुआ है। अब यहां पे कितना आएगा, सौ प्लस दो सौ प्लस तीन सौ, तीनों को ऐड करेंगे, सौ प्लस दो सौ प्लस तीन सौ कितना आ रहा है, छह सौ। तो भाई साहब एक एक शब्द कॉस्टिंग के अंदर वेरी इंपॉर्टेंट, पूरे के पूरे आंसर को चेंज करने की हिम्मत रखता है। तो देखो आपका जो प्रॉफिट फोरगोन है उसमें एक अमाउंट तो ये आ गया चार लाख चौवालीस हजार एक सौ तीस। इसके बाद बढ़ते हैं क्वेश्चन को आगे पढ़ते हैं। कहता है the cost incurred consequent on employee turnover revealed on analysis the following. भाई ये सारे खर्चे हो गए, इन सारे खर्चों को भी ऐड कर दो। तो लो जी इन सारे खर्चों को भी ऐड कर दिया, सिंपल, ये आ गया मेरा आंसर। सारे खर्चे ऐड कर दिए और कंट्रीब्यूशन लॉस को ऐड कर दिया। अच्छा ठीक है, बात समझ में आ गई। अच्छा यहाँ पे गिवन है assuming that potential production lost as a consequence of employee turnover could have been sold at prevailing prices. इसका सिर्फ ये मतलब है कि अगर हमारे आर्ट्स का नुकसान नहीं होता तो हम प्रोडक्शन कर पाते, प्रोडक्शन कर पाते तो हम बेच पाते, हम बेच पाते तो कंट्रीब्यूशन कमा पाते, वो हम नहीं कमा पाए बिकॉज ऑफ एम्प्लॉय टर्नओवर। तो ये था जी कॉन्सेप्ट एम्प्लॉय टर्नओवर के ऊपर। इस अटेम्प्ट के लिए एम्प्लॉय टर्नओवर का ऐसा क्वेश्चन मैं एग्जाम में उम्मीद कर रहा हूं, या तो इस अटेम्प्ट के अंदर या फिर अगले अटेम्प्ट के अंदर, मुझे पूरी उम्मीद है ऐसा एक क्वेश्चन आएगा और यह क्वेश्चन आपका एमसीक्यू में आएगा।
चलिए बढ़ते हैं आगे, आ जाइए भाई। Treatment of direct expense, again important concept. Important क्यों है? Because ICAI ने, ICAI ने डायरेक्ट एक्सपेंस के ऊपर दो क्वेश्चन स्टडी मैट में स्पेसिफिकली ऐड किए हैं जो आपका न्यू सिलेबस है उसके अंदर। ओल्ड सिलेबस जब था तो उसके अंदर डायरेक्ट एक्सपेंस वर्ड तो था, खर्चा तो था, बट इसके ऊपर दो क्वेश्चन नहीं थे। तो मेरा ऐसा मानना है कि जो इंस्टीट्यूट ने स्पेसिफिकली ऐड किया न्यू सिलेबस के अंदर, उसके ऊपर एग्जाम में एमसीक्यू वाला क्वेश्चन आने के पूरे के पूरे चांसेस हैं। तो आइए बात करते हैं डायरेक्ट एक्सपेंस आखिर होता क्या है। बेसिकली यहां पर मतलब है आइडेंटिफिकेशन का। जो दो क्वेश्चन अभी हम करेंगे वो किसके ऊपर है? आइडेंटिफिकेशन के ऊपर, कि कैसे पहचाने कि कौन सा खर्चा मेरा डायरेक्ट एक्सपेंस है। अच्छा आइए जरा कुछ बात याद दिलाता हूं मैं आपको। देखो आपको मैंने बताया था कॉस्ट को हम दो पार्ट में तोड़ते हैं, एक होती है डायरेक्ट कॉस्ट और एक होती है indirect cost. Okay, indirect cost जिसको हम टेक्निकली ओवरहेड भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम? ओवरहेड्स। डायरेक्ट कॉस्ट को हम तीन पार्ट में तोड़ते हैं, एक होता है डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट, एक होता है डायरेक्ट लेबर कॉस्ट और एक होता है डायरेक्ट एक्सपेंस। इस कॉन्सेप्ट में किसकी बात हो रही है? इस कॉन्सेप्ट में इसकी बात हो रही है। अच्छा, डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट ये हम रिवाइज कर चुके हैं, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट वो भी हम रिवाइज कर चुके हैं इस चैप्टर में, क्या रिवाइज। अब हम किसकी बात कर रहे हैं? डायरेक्ट एक्सपेंस की बात कर रहे हैं। तो ये खर्चे कौन से खर्चे होते हैं? तो ध्यान देना, डायरेक्ट एक्सपेंस मतलब वो खर्चा, डायरेक्ट एक्सपेंस मतलब वो खर्चा जो प्रोडक्शन बढ़ने से बढ़ेगा, प्रोडक्शन घटने से घटेगा, मगर ना तो डीएमसी है, ना डीएलसी है और ना ओवरहेड है। सिंपल सी बात, ना ओवरहेड। आइए, meaning of cost is not same as expense in costing book, ये मैंने आपको बता दिया अभी। डायरेक्ट कॉस्ट का अलग मतलब था और डायरेक्ट एक्सपेंस का अलग मतलब था। अच्छा, कॉस्ट विच इंक्रीजेज और डिक्रीजेज विद इंक्रीज और decrease in production respectively called direct cost. Production बढ़ने पे खर्चा बढ़ जाए, प्रोडक्शन घटने पे खर्चा घट जाए, उसे हम बोलते हैं डायरेक्ट कॉस्ट। ध्यान देना, अगर ऐसा खर्चा हमारा मटेरियल है तो उसे हम बोलते हैं डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट। जैसे मान लो एग्जांपल दिया था मैंने आपको, पेन की रिफिल, पेन की प्लास्टिक बॉडी, पेन की कैप, ये क्या है? Direct material cost. अगर ऐसा खर्चा लेबर है तो इसे बोलते हैं डायरेक्ट लेबर कॉस्ट। मैंने राम को अपनी कंपनी में इंप्लॉय किया और मैंने बोला साहब एक पेन बनाओगे दस रुपए दूंगा, दो बनाओगे बीस दूंगा, सौ बनाओगे हजार दूंगा। तो यहां पर क्या हो रहा है, जैसे जैसे प्रोडक्शन बढ़ रहा है राम को दी जाने वाली पेमेंट मेरी बढ़ती जा रही है, इसे बोलेंगे लेबर कॉस्ट। लेकिन ना तो मटेरियल है ना तो लेबर है, मगर फिर भी प्रोडक्शन बढ़ने पे बढ़ जाता है, प्रोडक्शन घटने पे घट जाता है, तो उसे बोलते हैं डायरेक्ट एक्सपेंस। इसका मैं एक एग्जांपल लेता हूं, रॉयल्टी। मान लो मैंने पार्कर कंपनी से बात करी, मैंने कहा पार्कर कंपनी को कि साहब मैं पेन बनाकर बेचना चाहता हूं और उस पर आपकी कंपनी की मोहर लगाना चाहता हूं कि ये कंपनी ये पेन पार्कर कंपनी ने बनाया है। तो पार्कर कंपनी वालों ने हमें बोला कि साहब हम आपको नाम तो दे देंगे अपना, लेकिन उस नाम के बदले पैसा लेंगे।
मैंने बोला बताओ कितने पैसे लोगे? उसने बोला एक पेन बनाने के सौ रुपए लेंगे हम, क्योंकि आप हमारा नाम इस्तेमाल कर रहे हो, एक पेन बनाने के हम सौ रुपए लेंगे। मैंने कहा एग्री। क्यों मैं एग्री क्यों कर दिया? भाई मुझे पता है पेन के ऊपर लिखा हो पार्कर तो भाई ज्यादा प्राइस का बिकेगा, आराम से बिकेगा, मार्केट में पार्कर पेन की एक्सेप्टेंस है। तो अब देखो ज्यादा प्रोडक्शन करूँगा पेन का, ज्यादा रॉयल्टी पे करनी पड़ेगी, कम प्रोडक्शन करूँगा कम रॉयल्टी पे करनी पड़ेगी। ना तो मटेरियल है ना लेबर है, बट फिर भी बढ़ रहा है घट रहा है विद प्रोडक्शन, तो ये क्या है? डायरेक्ट एक्सपेंस। तो साफ पता लग गया रॉयल्टी हमेशा क्या होती है? डायरेक्ट एक्सपेंस। इसके बाद बढ़ते हैं आगे। तो direct expense means an expense जो ना तो ओवरहेड है और ना ही आपका मटेरियल कॉस्ट है और ना ही आपका लेबर कॉस्ट है, जो बात मैंने आपको यहां पर बताई थी। डीई मतलब डीएमसी नहीं है, डीएलसी नहीं है, ओवरहेड नहीं है, तो वो क्या है मेरा डीई। एक और एग्जांपल, एक और, एक और feature, direct expense are job oriented. अगर कोई भी खर्चा हम स्पेसिफिकली किसी जॉब के लिए करेंगे तो उसे हम बोलते हैं डायरेक्ट एक्सपेंस। एग्जांपल के लिए मैंने अभी रिसेंटली एक कोट पैंट बनवाए, मैं टेलर के पास गया, मैंने बोला साहब कोट पैंट बनाओ, ये डिजाइन लगेगा, और मैंने बोला कि जब कोट बनाओगे ना तो यहां जो बटन लगाता है, मतलब जो बटन लगते हैं, तो यहां पर मैंने बोला यार कुछ स्पेशल टाइप के बटन लगाना। उसने मुझे पंद्रह बीस बटन दिखाया, मैंने कहा ये वाला बटन बढ़िया लग रहा है। तो वो जो बटन वाला खर्चा है ना, वो कर रहा है स्पेसिफिकली मेरे लिए, मेरे ऑर्डर के लिए, मेरी दी हुई जॉब के लिए, तो वो खर्चा क्या कहलाएगा? डायरेक्ट एक्सपेंस। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह, एग्जाम के लिए अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अभी तक एग्जाम में इसके ऊपर कोई बढ़िया क्वेश्चन नहीं आया है, तो मेरी ऐसी उम्मीद है कि बढ़िया क्वेश्चन बस आने ही वाला है। चलो क्वेश्चन नंबर तेरह, Aditya limited is an engineering manufacturing company producing job order on the basis of specification given by the customer. During the last month it has completed three jobs. तीन ऑर्डर आए थे ABC. ध्यान देना, कॉस्टिंग के अंदर ऑर्डर को ऑर्डर नहीं जॉब कहते हैं। रियल लाइफ में हम ऑर्डर कहते हैं, भाई पिज्जा ऑर्डर कर दिया, बर्गर ऑर्डर कर दिया। कॉस्टिंग में क्या बोलते हैं? पिज्जा की जॉब दे दी, बर्गर की जॉब दे दी, ऐसा। The following are the items of expenditure which are incurred, underline करो, apart from, apart from direct material and direct employee cost. लो जी लो, हमें पता था डीई मतलब होता है डीएमसी तो नहीं है, है ना, डीएलसी तो नहीं है, ओवरहेड तो नहीं है, उसे हम बोलेंगे डीई। डीई मतलब होता है जॉब ओरिएंटेड है, जॉब ओरिएंटेड। अच्छा, तो इस क्वेश्चन की इस लाइन ने यह कंफर्म कर दिया कि नीचे जो खर्चे दिए गए हैं वो डीएमसी नहीं है और डीएलसी तो नहीं है। यहां पे लिखा है ना अपार्ट फ्रॉम, इसका मतलब क्या हो गया, जो खर्चे हमें नीचे दिए गए हैं या तो होंगे ओवरहेड और या होगा डीई। और हमें आइडेंटिफाई क्या करना है, हमें आइडेंटिफाई करना है भाई डीई कौन कौन से हैं, हमें आइडेंटिफाई करना है डीई कौन कौन से हैं। क्वेश्चन में लिखा हुआ है calculate direct expense attributable to each job. आइए सबसे पहला खर्चा ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट, नाम से पता पड़ गया ऑफिस एंड एडमिन ओवरहेड है, तो ये खर्चा कौन सा है? ओवरहेड। अगला product blueprint cost for job A. अब ध्यान देना, जो भी खर्चा स्पेसिफिकली किसी जॉब के लिए हुआ हो उसे हमेशा क्या बोलेंगे? DE, direct expense. इसके बाद बढ़ते हैं आगे, आइटम नंबर तीन, hire charges paid for machinery used for job, used for job, क्या है मेरा ये? डीई, यानी किसी जॉब के लिए खर्चा किया है तो ऑलवेज डायरेक्ट एक्सपेंडिचर। अगला सैलरी पे, सैलरी टू ऑफिस अटेंडेंट, तो ये मेरा क्या है? ऑफिस ओवरहेड। इसके बाद one time licence fee paid for software used for, used to make computer graphic for job C, again क्या है? जॉब ओरिएंटेड, तो ये क्या है मेरा? डायरेक्ट एक्सपेंस। इसके बाद salary paid to marketing manager, अरे मार्केटिंग मतलब sell, selling overhead, it is my selling overhead. तो भाई तीन खर्चे मेरे ओवरहेड है, तीन खर्चे मेरे डी है, तो आंसर मैंने प्रॉपर फॉर्मेट में यहाँ पे दे दिया। जॉब बी के लिए चालीस हजार, जॉब सी के लिए पचास हजार, तो जॉब बी के लिए चालीस, जॉब सी के लिए पचास और जॉब ए के लिए एक लाख चालीस हजार। तो लो जी क्वेश्चन नंबर तेरह आपका यहां पर हो गया है। प्रॉपर आंसर मैंने यहां पे दिया है आपको, एक्सप्लेनेशन एक बार देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर तेरह हो गया। क्वेश्चन नंबर चौदह, again very very important. Exam में क्या करेगा ICAI, आपको एक खर्चा दे देगा, बोलेगा आइडेंटिफाई दी करेक्ट हेड, और आपके चार हेड होंगे, एक होगा डीएमसी, एक होगा डीएलसी, एक होगा डीई और एक होगा ओवरहेड। समझ गए? ऐसा क्वेश्चन एमसीक्यू में आने के चांसेस ज्यादा है। या फिर ये करेगा, बोलेगा which of the following is not DE, आपको चार खर्चे दे देगा चार ऑप्शन के अंदर, आपको चेक करना होगा भाई कौन सा वाला डीई है, तो जो डीई है वो तो आपका आंसर नहीं है, और जो आखिरी ऑप्शन बच गया वो आपका आंसर होगा। भाई बात समझ में। क्वेश्चन नंबर चौदह, the following expenditure were incurred in Aditya limited for the month of March 2003, you are required to calculate DE for the month. हमें क्या निकालना है? Direct expenses. डायरेक्ट एक्सपेंसेस की डेफिनेशन अगर आपको अभी तक समझ में नहीं आई है तो मन में उतार लें। पहली बात, डीई मतलब वो खर्चा जो डीएमसी नहीं है, डीएलसी नहीं है, ओवरहेड नहीं है, तो क्या है? डीई है। डीई मतलब वो खर्चा जो जॉब ओरिएंटेड है, डीई मतलब रॉयल्टी। तो ये तीन बातें अपने जहन में उतार लें। इसके बाद डीई को आइडेंटिफाई कर पाना आपके लिए आसान हो जाएगा। आइए यहां चलते हैं खर्चा number one, paid for power and fuel. Power and fuel, power and fuel, power मतलब मशीन में इस्तेमाल हुई होगी बिजली, है ना, पावर, फ्यूल मतलब फ्यूल जो मशीन में इस्तेमाल होता है, जो मशीन में इस्तेमाल होता है। अब देखो paid for power and fuel, तो जाहिर सी बात है जब प्रोडक्शन बढ़ेगा तो बिजली ज्यादा लगेगी, जब प्रोडक्शन बढ़ेगा तो बिजली ज्यादा खर्च होगी, मशीन ज्यादा चलेगी, but it is neither material nor labour, तो बचा क्या फिर, it is direct expense. आ रही है बात समझ में? प्रोडक्शन बढ़ेगा, मशीन ज्यादा चलेगी, पावर ज्यादा लगेगी, बिल ज्यादा आएगा, खर्चा ज्यादा होगा, मतलब direct, but it is neither material nor labour, तो क्या बचा, डीई। ये ओवरहेड नहीं हो सकता, क्यों? Overhead means common expenditure. Company के अंदर बन रहे हैं चार प्रोडक्ट, चारों के लिए कॉमन खर्चा, उसे बोलते हैं overhead in layman language. Item number दो, wages paid to factory worker. भाई क्या लिखा हुआ है, फैक्ट्री वर्कर, नाम से पता पड़ गया, यह है direct labour cost. Factory worker मतलब डायरेक्ट वर्कर्स, जो वर्कर फैक्ट्री के अंदर काम करते हैं उनको हम बोलते हैं डायरेक्ट वर्कर्स। क्यों? क्योंकि वो डायरेक्टली प्रोडक्शन से लिंक है। जितने ज्यादा वर्कर उतनी ज्यादा प्रोडक्शन, या कह लीजिए जितनी ज्यादा प्रोडक्शन उतनी ज्यादा डायरेक्ट लेबर कॉस्ट। तो ये क्या है मेरा डायरेक्ट लेबर कॉस्ट। अगला है मेरा bill paid to job worker, underline करो शब्द जॉब, और मैंने क्या बोला, जो भी खर्चा जॉब ओरिएंटेड है वो क्या है हमेशा डीई। अगला royalty paid for production, royalty का मैंने आपको एग्जांपल दिया था पार्कर पेन वाला, तो रॉयल्टी इज ऑलवेज डीई। अगला point, fees paid to technician hired for the job, again for the job, तो ये भी क्या है मेरा डीई। फिर उसके बाद है एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड, क्वेश्चन ने खुद ही बता दिया क्या है ये हमारा, ये हमारा ओवरहेड। उसके बाद commission paid to sales staff, ये क्या है मेरा सेल्स यानी सेलिंग ओवरहेड। तो लो जी सारे खर्चों को, खर्चों का हेड मैंने आइडेंटिफाई कर दिया आपके सामने। अब डीई, फिर ये रहा चार अस्सी, दो सौ, नौ छियासठ, फिर चौरासी और उसके बाद छियानवे हजार, इन चारों को ऐड कर दो, ये आ गया आपका डायरेक्ट एक्सपेंडिचर, ये आ गया आपका डायरेक्ट एक्सपेंडिचर। तो भाई साहब ये था आपका डायरेक्ट एक्सपेंसेस का question number thirteen and question number fourteen. Exam के हिसाब से very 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 important. जो नोट्स मैं आपको दिए है ना, जो समरी बुक मैंने आपको दी Revision के लिए, इसका प्रिंट आउट आप लेके बैठे हैं, मैं ऐसा मान रहा हूं। और जब आप रिवाइज करेंगे दोबारा से इसको, आप नोट्स के बेस पर पूरा रिवाइज कर पाएंगे, आपको फिर से वीडियो नहीं देखनी पड़ेगी। आप एक बार देख लीजिए वीडियो, एक बार में मन नहीं भरता, दो बार देख लीजिए, पर तीसरी बार आप नोट्स से रिवाइज करें, क्योंकि नोट्स से रिवाइज करने पे आपको समय कम लगेगा। और मेरा मकसद है एग्जाम हॉल में पहुंचने से पहले आपके Revision मटेरियल को समराइज कर दूं, ताकि आपका समय कम लगे, कम समय में ज्यादा रिवाइज हो, एग्जाम में कॉन्फिडेंस हो और अच्छे नंबर आए।
तो आपका ये चैप्टर यहां पर खत्म हो गया है। तो एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं इसके बाद, और इसके बाद करेंगे अपन अगला चैप्टर। आप भी पानी वानी पी लीजिए, उसके बाद करते हैं नेक्स्ट चैप्टर। ओके।